Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board. जी हाँ, ये किसी किसी भी और बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए चैनल नहीं है, आपके लिए है। यस, आपके लिए आईसीएसई बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए है, एक्सक्लूसिव चैनल है। हमने किसी भी चैनल से, किसी भी और कंटेंट से, हाँ, न तो एनसीईआरटी से, न सीबीएसई से, कहीं से भी कंटेंट बोरो नहीं किया है। ये एक्सक्लूसिव कंटेंट है, आपके लिए कंटेंट्स है। ये सब कुछ पेड होना चाहिए था, पर याद रखिए आपके प्यार में, आपके यस सपोर्ट में मैंने एब्सोल्युटली फ्री रखा है। ये सारे लाइव सेशंस एक्सक्लूसिव हैं और फ्री हैं। जी, सब कुछ आपके लिए है और आपकी वजह से है। मैंने एक सर्वे कराया था, पोल कराया था, जिसमें मैंने पूछा था क्या हम पेड कर सकते हैं क्या, तो आप में से 90% लोगों ने यही कहा था कि प्लीज सर पेड वीडियोस नहीं करिए, हो सकता है हम पेड ना कर पाए, हमारा ये सेशंस मिस हो जाए। तो आपके प्यार में, आपके सपोर्ट में मैंने डिसीजन लिया कि हम पेड वीडियोस अभी नहीं स्टार्ट करेंगे। जी हाँ, पर क्या ये मैं हमेशा के लिए वचन दे रहा हूं? नहीं my dear, नहीं मेरे प्यारे सुपरस्टार्स, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जब तक मेरे पास ताकत है, आपका प्यार है, आपका विश्वास है, मैं लगातार फ्री सेशंस, ये एब्सोल्यूट फ्री सेशंस आपके लिए करता रहूंगा। और न सिर्फ सेशंस बल्कि हमारे नोट, हमारे आने वाले टेस्ट सीरीज, हाँ बहुत जल्दी ही हम लॉन्च करने वाले हैं। ये सब कुछ आपके लिए होने वाला है एब्सोल्युटली फ्री। यस, आपने मुझे प्यार से नाम दिया गूगल सर फॉर आईसीएसई। हाँ, गूगल सर आईसीएसई का आपने मुझे नाम दिया और मैंने इसको हृदय कबूल भी किया। और इसीलिए मैं आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स, सिर्फ फिजिक्स नहीं, आज फिजिक्स हो रहा है, मैं आपके और मेजर सब्जेक्ट्स भी इसी एक चैनल पर, यस ये एकमात्र चैनल है जिसमें आपके Hindi, civics, history, geography, biology, physics, chemistry, maths और इवन कॉमर्स, क्या कह रहे हैं, बहुत धूम धड़ाका हो रहा है, क्या बात है, लगता है मेरी आवाज को ये धूम धड़ाका सपोर्ट कर रहा है, कह रहा है कि सर इस धड़ाके के साथ, इस धूम के साथ सर क्या करिए, छा जाइए सब पर। तो यही मेरी कामना है। यस, ये ये रोशनी, ये उजाला आपके जीवन में हमेशा रहे। यस, ये शोर, ये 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 जो आवाजें हैं, यस, हाँ वैसे दिवाली की सेलिब्रेशंस चल रही है और मैं और आप लाइव हैं। यस, ये याद रखिएगा, लाइव सेशन है और आपको दूर से जो ये पटाखों की आवाज सुनाई दे रही है वो ये संकेत दे रही है कि चारों तरफ खुशियों का माहौल है। तो चलिए let's start this session, household circuit.
हाँ, मैं आपको एक और नोट बता दूं कि ये लेटेस्ट वीडियो है और जो कंटेंट है वो लेटेस्ट कंटेंट है आपके बोर्ड के अकॉर्डिंग। टेंशन ना लीजिए, अभी ये थोड़ी देर में साउंड सबसाइड कर जाएगा और मेरी आवाज इन सबको यस हरा देगी। यस, तो पूरा भरोसा करिए मेरे ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करने वाला हूं Household Circuits. मैंने कहा था सर्किट का मतलब क्या होता है। सर्किट एक राउंड पाथ होता है जिससे करंट फ्लो करती है। हाँ भाई, एक ऐसा पाथ जिससे करंट क्या कर जाती है, पूरा राउंड में, यस, पूरा गोल चक्कर काट लेती है, तो उसे कहते हैं क्या, सर्किट। सर्किट क्लोज्ड होता है तो करंट पास कर जाती है और सर्किट ओपन होता है तो करंट पास नहीं कर पाती है। तो ये तो आप जानते हैं सर्किट क्या है। अब आइए कैसे घर तक करंट पहुंची, कैसे ये सर्किट बना और आपके घर में कौन सा सर्किट है, आज ये जानेंगे इस पूरे चैप्टर में। यस, ये वन शॉट वीडियो है। यस, मैं सब कुछ एक ही, यस, एक ही वीडियो में फिनिश कर दूंगा। आपको दोबारा ना तो बुक खोलनी होगी, ये भी मेरा प्रॉमिस है, आपको दोबारा बुक भी नहीं खोलनी होगी, सब कुछ मैं यहां ले आया हूं। Everything of all your content, ICSE का इस चैप्टर का हर एक कंटेंट यहां पर होगा। इसके अलावा, यस मैं कह रहा हूं, इसके अलावा कहीं से भी कुछ भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यस, आप चाहें तो अपनी बुक खोल के लेके बैठ जाइए, सब कुछ यहां पे आपको मिल जाएगा। Nothing is going to be beyond this. तो चलिए ट्रांसमिशन ऑफ पावर स्टार्ट करता हूं और कैसे पावर स्टेशन से जहां बिजली पैदा हो रही है वहां से आपके घर तक, मैं और आप जो कंज्यूमर हैं वहां से बिजली कैसे घर तक पहुंच रही है, इसका एक एक्सप्लेनेशन समझते हैं। तो बिजली पावर स्टेशन में पैदा हो रही है ये तो आप जानते हैं, पावर स्टेशन बहुत दूर है आपके घरों से ये भी आप जानते हैं, वो तो मालूम ही है। यूजुअली हमारे यहां थर्मल पावर स्टेशन हैं जहां पे बिजली जो है कोयले और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स से बर्न करके प्रोड्यूस की जा रही है बहुत लार्ज क्वांटिटी में। एनटीपीसी, हाँ फुल फॉर्म मुझे बताओ, एनटीपीसी ये एक गवर्नमेंट की बॉडी है जो पावर स्टेशन चलाती है। आपको बताना है फुल फॉर्म, लाइव बैठे हैं तो मुझे तो ये जो एनटीपीसी है गवर्नमेंट बॉडी है एक तो, वो क्या करती है, हमारे लिए बिजली पैदा करती है। फुल फॉर्म बताओ, मैं लाइव हूं इस समय। और ये एनटीपीसी हमारे शहरों से बहुत दूर होती है। बिजली जो यहां पैदा होती है वो 11 किलो वोल्ट, बाप रे कितनी, 11,000 किलो वोल्ट की बिजली पैदा होती है। और आपको मुझे घर में कितनी बिजली चाहिए, सिर्फ 220 वोल्ट। जी हां, आपके घर में जो भी डिवाइस लगा हो, चाहे वो आपका मोबाइल, चाहे आपके घर में फैन, आपके घर में लगी ट्यूबलाइट, कुछ भी डिवाइस आप मुझसे पूछ लीजिए, सब कुछ, हर एक अप्लायंस आपके घर में जो घर में लगा है उसको 220 वोल्ट पे करंट दी जा रही है। हाँ, ये अलग बात है कि उस अप्लायंसेस की जरूरत के हिसाब से उसका वोल्टेज बढ़ाया या घटाया जा सकता है।
और बिजली घर कितना बिजली पैदा कर रही है? 11000 वोल्ट। सर इतनी ज्यादा, इतना हाई वोल्टेज, इससे ज्यादा हाई क्यों नहीं पैदा कर रही है, इससे कम क्यों नहीं कर रही है? अगर इससे ज्यादा हाई वोल्टेज करंट पैदा करेंगे तो ट्रांसमिशन नहीं हो पाएगा। क्या नहीं हो पाएगा? ट्रांसमिशन नहीं हो पाएगा करंट का। और इससे कम वोल्टेज में, अगर इससे लोअर वोल्टेज में अगर करंट प्रोड्यूस की जाएगी तो प्रॉब्लम क्या होगी? बिजली का लॉस, बहुत सारी करंट रास्ते में आते समय बर्बाद हो जाएगी। अब क्वेश्चन यह भी आता है कि जो पावर जनरेटिंग स्टेशन है वो डायरेक्टली कंज्यूमर को क्यों नहीं बिजली दे देते हैं? अरे भाई पूरा घर उड़ जाएगा, बारूद की तरह, बम की तरह पूरा घर हमारा उड़ जाएगा। यस, तुम्हारा मेरा घर क्या हो जाएगा अगर इतनी हाई वोल्टेज बिजली हमारे घरों में आ जाए। 220 वोल्ट चाहिए, याद रखो। और बिजली घर कितना बिजली प्रोड्यूस कर रहा है? 11000 वोल्ट। बाप रे, इसीलिए ज्यादा बिजली पैदा कर रहा है ताकि वहां से आपके घर तक, जो कि बिजली घर और आपका घर बहुत दूर है, बिजली घर, पावर स्टेशन और आपका घर बहुत दूर दूर है, तो वहां से बिजली आपके घर तक पहुंच जाए। इसीलिए यस, लाइन लॉस ना हो, इलेक्ट्रिसिटी का लॉस ना हो, इसीलिए इसको हाई वोल्टेज पे प्रोड्यूस किया जाता है। ये रहा वो रीजन। तो पावर स्टेशन ने बनाई बिजली, बिजली बनाया पावर स्टेशन ने, कितने में बिजली प्रोड्यूस की? हाँ, कितने में बिजली प्रोड्यूस की? 11,000 किलो वोल्ट पे प्रोड्यूस की। यहां से बिजली पहुंची एक सब स्टेशन पे जहां पे लगा था स्टेप अप ट्रांसफार्मर। क्या, कौन सा ट्रांसफार्मर? स्टेप अप, क्योंकि ये क्या करेगा, वोल्टेज को और इंक्रीज कर देगा। और यहां से वोल्टेज जंप होकर के कितना पला जाएगा? 132, 1,32,000 वोल्ट। बाप रे, यहां पर 11,000 वोल्ट है, पावर स्टेशन में 11,000 वोल्ट है, और यहां पे क्या आ जाएगा? एक लाख बत्तीस हजार, one lakh thirty two thousand volt. बाप रे, इतने हाई वोल्टेज को ऐसा फिर से क्यों? अगेन इसको बहुत दूर तक ट्रांसमिट करना है। और आपने तो ये बड़े वाले पिलर्स देखे होंगे, ये पोल्स देखा होगा, है ना, ये बड़े बड़े पोल्स आपने जरूर देखे होंगे जब आप हाईवे से गुजर रहे होंगे, हाँ जब शहर के बाहर गुजर रहे होंगे, या जब ट्रेन से कहीं जा रहे होंगे, बड़े बड़े ऊंचे पोल्स देखे होंगे लोहे के, देखा है ना। ये हाई टेंशन वायर्स होती है, ये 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 जो वायर दिख रही है ना, ये हाई टेंशन वायर HTW, बहुत थिक केबल्स होती है, बहुत मोटी केबल्स होती हैं, क्योंकि इसमें बहुत हाई वोल्टेज का करंट जा रहा है। यहां से पहुंचता है ग्रिड स्टेशन के पास पहुंचता है मेन सब स्टेशन, यहां पे लगा होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। यहां पे वोल्टेज क्या होता है, डाउन कर दिया जाता है, वोल्टेज गिर जाता है, और कितना लिया जाता है, 33 किलो वोल्ट मतलब 33,000 वोल्ट। देखा, 11,000 वोल्ट से पहले 132, 132 के बाद 33। यहीं से, ये इस, इसी मेन सब स्टेशन से बिजली दे दी जाती है हैवी इंडस्ट्रीज को। हैवी इंडस्ट्री, हाँ भाई, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री को कहते हैं heavy industry. Iron and steel industry को बहुत बहुत हाई, बहुत हाई वोल्टेज चाहिए होता है आयरन को पिघलाने के लिए, आयरन को स्मेल्ट करने के लिए, तो 33 किलो वोल्ट उसको दे दिया जाता है। और दूसरा 33 किलो वोल्ट कहां चला जाता है? इंटरमीडिएट सबस्टेशन पे। यहां पे फिर से लगा होता है एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, और ये फिर क्या करता है, इस 33,000 को 11,000 वोल्ट में चेंज कर देता है। अब यहां से बिजली कहां पहुंचती है? यहां से पावर सप्लाई होता है सिटी सबस्टेशन को। कहां पर? शहर के अंदर, जो आपका शहर है, जिस शहर में आप रह रहे हैं उसके अंदर ये सबस्टेशन लगा होगा। और वहां पर क्या होगा, वहां पर बिजली जो 11,000 वोल्ट पहुंची है यहां पहुंच गई है, और या तो ये जो 11,000 वोल्ट है ये लाइट इंडस्ट्रीज को दिया जाएगा। हाँ भाई, जैसे एग्जांपल दे रहा हूं, साइकिल इंडस्ट्री है, ठीक है, साइकिल इंडस्ट्री है, छोटी मोटी इंडस्ट्री, समझ गए ना, पेपर बनाने वाली इंडस्ट्री है, न्यूज प्रिंट इंडस्ट्री है, इनको हम कहते हैं लाइट इंडस्ट्री, जहां पर हैवी मशीन्स नहीं होती हैं, ठीक है। तो ऐसी इंडस्ट्रीज को ये 11,000 वोल्ट बिजली चाहिए होता है। और शहर वाले सबस्टेशन से क्या होता है, एक और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और यहां पे बिजली कन्वर्ट हो जाती है 220 वोल्ट में। जी हाँ, 220 वोल्ट में, और यहीं से आपके घरों में, देखिए यहां से हम लोग हैं, मैं और आप, सिटी कंज्यूमर, शहर में रहने वाले, बिजली कंजम्पशन करने वाले। तो क्या कमाल है, देख लीजिए क्या जबरदस्त देखिए तरीके से बिजली। क्या आपको पता था ये वाली बात? जी मैं जानता हूं 100% है कि आपको इतना डिटेल्ड नहीं पता रहा होगा। इस तरीके से बिजली आपके घरों तक पहुंच रही है, पावर स्टेशन से लेकर के आपके घर तक पहुंच रही है। अभी तो आपके घर के कहां पहुंची है, आपके घर के बाहर पहुंची है, अभी घर के अंदर नहीं आई है। ये जो पावर, ये जो बिजली दिखा रहे हैं 220 वोल्ट, वो आपके घर के बाहर जो पोल लगा हुआ है, बिजली का खंबा लगा हुआ है, वहां की बिजली है। अभी आपके घर के अंदर भी ले चलूंगा बिजली को। हाँ भाई, चैप्टर का नाम है हाउस होल्ड सर्किट, तो पूरा घर के अंदर आपके कमरे तक, आपके हर एक रूम तक बिजली पहुंचेगी इसी के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, तो इस तरीके से बिजली हमारे घरों में पहुंचती है। अब क्वेश्चन ये भी आता है कि सर ये जो ट्रांसफार्मर लगा रहे हैं, ये सब लगा रहे हैं, डीसी करंट ही लगा दे, बकवास खत्म करें इतना सारा। तो DC that is direct current, ये करंट कहां होती है? ये करंट आपके सेल्स में होती है। जो आपके घर में इन्वर्टर लगा है उसमें बैटरी लगी है ना, हाँ भाई, आपके मोबाइल में जो बैटरी लगी है वो सब डीसी करंट है। ये लोग क्या करते हैं, स्टोर कर लेते हैं करंट को और एक ही लेवल पर फ्लो ऑफ करंट करते हैं। तो इनमें स्टेप अप या स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर नहीं लग सकता है, इसीलिए डीसी करंट नहीं प्रोड्यूस करते हैं। कौन सी करंट यूज करते हैं? AC current. और एसी क्या होता है? अल्टरनेटिंग करंट। इसमें करंट का फ्लो क्या होता है, बढ़ाया या घटाया जा सकता है। कितनी फ्रीक्वेंसी पे, नंबर याद कर लीजिए, वन वर्ड क्वेश्चन ये भी बनता है। पहला तो 220 वोल्ट चाहिए, मैंने बताया आपके घर में।
आपके घर में नहीं, पूरे इंडिया में, पूरे भारत में, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हर घर में 220 वोल्ट ही बिजली का सप्लाई हो रहा है। और, और क्या मैंने बताया क्या फ्रीक्वेंसी है? तो एसी करंट की फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज, 50 प्लस 50 माइनस। अब आता है कि हमने बिजली तो सप्लाई कर दी, मैंने बता दिया, ये सारा वही कुछ लिखा है जब अपना मैंने डिटेल बताया, बिजली पहुंच गई है। अब आगे आपके घर के बाद क्या होगा? अब आपके घर में, आपके घर के बाहर बिजली के खंबा है, वहां बिजली पहुंच चुकी है, क्या उसको देखें? आइए उसको समझाते हैं। तो आपके घर के बाहर जो बिजली का खंबा लगा है वहां पर यह सीन हो रहा है। आइए देखिए, सिटी सब स्टेशन से आपके, आपके घर पर बिजली पहुंच गई। ये रहा आपके घर, ये के बाहर लगा या तो कंपनी का पोल है, यस खंबा है, या तो अंडरग्राउंड केबल आ रही है। देखिए ये इलेक्ट्रिक पोल है, बिजली का खंबा है, जहां से तीन वायर्स पैदा हो रही हैं। कितनी वायर निकल रही हैं? तीन लाइव वायर, जिसको हम फेज वायर कहते हैं। लाइव वायर में ही करंट होता है। प्लीज बिजली से कोई मजाक मत करिएगा अपने घर में, किसी तरह का कोई भी एक्सपेरिमेंट आप में से सुपरस्टार्स मेरे कोई भी नहीं करेंगे। प्लीज प्लीज प्लीज, कोई लापरवाही, कोई गलती नहीं करना है, unless and until you know things, ठीक है? थोड़ा समझिएगा ध्यान से। तो लाइव वायर क्या करती है? करंट फ्लो कराती है। देखिए इसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, ठीक है, इसी में करंट होती है। और दूसरी करंट है, दूसरी वायर है न्यूट्रल वायर, ये इलेक्ट्रॉन को वापस ले जाती है, करंट ले आती है, ये बिजली ले आती है और न्यूट्रल वायर ले जाती है। और तीसरी और आखिरी वायर होती है अर्थिंग वायर। अर्थिंग वायर क्या करती है जी? अर्थ कनेक्शन देती है, एक्सेस करंट को विड्रॉ करती है। क्या अगर अधिक करंट आ गई है तो उसको संभाल लेती है, कंट्रोल कर लेती है। तो सबसे पहला फ्यूज पोल पे लगने वाला फ्यूज है। पोल से घर में आपके, ये आपके घर में लगा बिजली का मीटर है। इस मीटर का एक स्पेशल नाम है किलोवाट आवर मीटर। आप ध्यान से देखिएगा, आजकल ये इलेक्ट्रॉनिक मीटर लगा हुआ है, यहाँ पे एक छोटी सी लाइट जलती रहती है, यहाँ पे एक छोटी सी लाइट जलती रहती है, हाँ यहाँ पे एक छोटी सी लाइट जलती रहती है और ये नंबर्स चेंज होते रहते हैं। घर के बाहर जो मीटर लगा है, जाके जरूर एक बार दूर से देखना, टच नहीं करना प्लीज। आप इसमें नंबर देखेंगे, ये नंबर क्या बता रहा है, आपके घर में कितना किलोवाट आवर बिजली यूज हो रही है, इसी के हिसाब से बिजली का बिल बनता है, ठीक है ना। ये किलोवाट आवर मीटर है। तो बिजली के खंभे से, पोल से आपके घर से पहले क्या लगता है, एक फ्यूज लगता है, नाम है कंपनी फ्यूज। क्या नाम है इसका? Company fuse. ये एक डबल पोल, क्या नाम है, डबल पोल फ्यूज होता है। कौन सा फ्यूज होता है? डबल पोल फ्यूज होता है। क्या यहां पर डबल पोल होता है? ओ ओ, यहां पे नहीं, यहां पे, यहां पे, यहां पे।
डबल पोल फ्यूज होता है। नहीं, यहां पर जो फ्यूज होता है, कंपनी फ्यूज होता है, ये सिंगल है। हाँ सिंगल है। अब ये सर सिंगल डबल ये क्या क्या बता रहे हैं सर? तो जो फ्यूज क्या करे, लाइव वायर को डिस्कनेक्ट कर दे वो सिंगल पोल, और डबल पोल मतलब जो पोल जो लाइव वायर को और न्यूट्रल वायर दोनों को डिस्कनेक्ट कर दे, इस इसी को कहते हैं डबल पोल। तो कंपनी ने ये फ्यूज लगाया है, ये फ्यूज आप और मैं नहीं लगा सकते हैं। ये वाला जो फ्यूज है ये इलेक्ट्रीशियंस जो कंपनी की तरफ से आते हैं, पावर स्टेशंस की तरफ आते हैं, वो लोग लगाते हैं। और उसके बाद ये वायर क्या होती है, हमारे किलोवाट आवर मीटर में जाती है। ये बिजली के मीटर के बाद हमारे घरों में, यस, जो मेन फ्यूज है, यस, ये एक फ्यूज बॉक्स होता है बड़ा सा, एक बड़ा सा बॉक्स होता है आपके घर के बाहर लगा होगा, ध्यान दीजिएगा, इस पोल के बाद होता है ये। ये जो मीटर लगा है, मीटर घर के दरवाजे पे मेन गेट के आसपास लगा होगा, जहां चेक करके ये देखिएगा, आपके घर के दरवाजे या उसके आसपास जो मेन गेट है उसके बाहर, आजकल घरों के बाहर भी लग रहा है हमारे यूपी में। हाँ, ये मीटर के बाद अगला जो आता है वो है मेन स्विच। ये मेन स्विच एक ब्लैक रंग का बॉक्स होता है, यूजुअली ये आयरन बॉक्स का होता है। यस, इस आयरन बॉक्स में लगा होता है डबल पोल फ्यूज। फिर से आ गया सर डबल पोल, फिर आपने कह दिया। अगेन मैंने बताया इसमें दो फ्यूज लगा है, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर दोनों को डिस्कनेक्ट करने के लिए, इसीलिए इसका नाम है डबल पोल फ्यूज, दो पोल वाला फ्यूज। ठीक है, एक साथ दोनों को डिस्कनेक्ट कर सकता है। देखिए यहां पर फ्यूज लगा हुआ है लाइव वायर के लिए, न्यूट्रल वायर के लिए, और ये लाइव वायर अब आपके कमरों पर जाने वाली है। जैसे जैसे ये अलग अलग रूम्स में एंटर करेगी, देखिए हर एक अप्लायंसेज में एक एमसीबी लगा हुआ है, that is miniature circuit breaker. जी हाँ, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर ब्रेकर लगा हुआ है, जो कि एक सेपरेट इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज है। जी हाँ, आजकल ये छोटे से फ्यूज आ रहे हैं, ऑन ऑफ करने वाला डिवाइस आ रहा है, और आपके सारे कमरे में, यस, जिस कमरे में आप अभी वर्तमान में बैठे हैं, यस, मोबाइल से देख रहे हैं, लैपटॉप से देख रहे हैं, या जिस भी स्क्रीन से देख रहे हैं, उस स्क्रीन पे कमरे में देखिए वायरिंग सारी दीवार के अंदर हो गई है। हाँ, अगर आप घर में रह रहे होंगे तो आपको वायर अब नहीं दिखाई दे रही होगी, सारी वायर्स आपने क्या कर दी है, इंटरनल वायरिंग करा ली, घर को सुंदर बनाने के लिए हम लोग कर दिए हैं। हाँ, पहले ये वायरिंग बाहर हुआ करती थी, तो ये वायरिंग से क्या हो रहा है, आपके घर में जो बिजली के बल्ब्स और लाइट्स जल रहे हैं उन तक करंट पहुंच रही है। ठीक है, तो ये है वो सीन, इस तरीके से पहुंचता है। आइए, तो अभी आपने समझा कैसे करंट क्या हो रही है, आपके घर तक पहुंच रही है। अब इसका एक डिटेल्ड समरी यहां पर फिर से एक बार हम लोग देखेंगे। तो कैसे आपके घर में पावर आ रहा है, तो मैंने बताया कि पावर हाउस से आपके घर में जो वायर आई है वो केबल के थ्रू आई है। अब इसमें तीन वायर होगी, लाइव वायर जिसको हम फेज वायर, और दूसरी वायर न्यूट्रल वायर, और तीसरी अर्थ वायर। ध्यान ये देना है कि न्यूट्रल और अर्थ वायर, ध्यान दीजिए, न्यूट्रल और अर्थ वायर, इन दोनों वायर में कोई भी पोटेंशियल नहीं होता है, दोनों जीरो पोटेंशियल पे होते हैं। इसका वोल्टेज कितना होता है? जीरो। इसको टच करेंगे, करना नहीं है, इसको अगर टच करते हैं तो उस पर क्या होता है? करंट नहीं लगती है, करंट नहीं लगती है, शॉक नहीं लगता है न्यूट्रल वायर पे और अर्थ वायर पे, क्योंकि इनमें वोल्टेज नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो इसमें नहीं होता है। तो किसमें होता है? इस लाइव वायर में होता है, जिसको हम फेज वायर भी कहते हैं, और यही करंट कैरी करती है, यही करंट ले आती है सोर्स से, पावर स्टेशन से लाती है और डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड तक पहुंचती है। और न्यूट्रल वायर क्या करती है? ये रिटर्न ऑफ द करंट है, जो करंट अप्लायंसेस से लौट के जब जाती है, यस, कोई भी अप्लायंसेस के बाद करंट लौट के जाएगी करंट, तो न्यूट्रल वायर क्या करेगी? उसे ले जाएगी। ध्यान ये देना है कि जब भी हम पोल से, पोल से जो करंट ला रही है, केबल आ रही है, वो हमारे घर के मीटर पे आएगी, और मीटर में आने से पहले एक बहुत ही हाई रेटिंग का फ्यूज लगाया गया होता है। ये फ्यूज हम नहीं लगाते हैं, ये फ्यूज हम नहीं लगाते हैं, इस फ्यूज को इलेक्ट्रीशियंस फ्रॉम द बिजली हाउस, द पावर हाउस लगाते हैं। कौन लगाते हैं? इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के ऑथराइज्ड लोग लगा सकते हैं, आम आदमी नहीं लगा सकता है, क्योंकि इलीगल है इस फ्यूज को टच करना। ये फ्यूज कहां मिलेगा? इलेक्ट्रिक मीटर जो घर में बाहर लगा होगा उससे पहले होगा। जी हां, उससे पहले लगा होगा, जो कि घर की टोटल सप्लाई ऑफ करंट को कंट्रोल करता है, समझ लीजिए। और ये फ्यूज लाइव वायर में लगाया गया है, नाम है कंपनी फ्यूज। एक और अच्छा नाम है इसका पोल फ्यूज, क्योंकि पोल पे लगा होता है यूजुअली। जी हां, इलेक्ट्रिक पोल पे, या मैंने कहा कंपनी वाले लगा रहे हैं, इसलिए दोनों नाम एक ही है, कंपनी फ्यूज या पोल फ्यूज। इसके बाद क्या होगा, ये जो फ्यूज है, ये फ्यूज के बाद तार पहुंचेगी आपके घर के मीटर पे। याद रखिएगा, ये लोग फ्यूज उस हिसाब से लगाते हैं जितने हिसाब का आपने कनेक्शन लिया है। अगर आपने घर का कनेक्शन लिया है दो किलो वोल्ट का, तो वो दो किलो वोल्ट के हिसाब से फ्यूज लगाएंगे। अगर वही चीज दस किलो वोल्ट का कनेक्शन लिया है, बहुत हैवी कनेक्शन लिया है, तो फ्यूज का ज्यादा रेटिंग रखेंगे, बस इसीलिए इसको कंपनी वाले लगा के जाते हैं। अच्छा, आगे ध्यान देंगे, जब किलोवाट आवर आपके घर में लगा है, ज्यादातर मैंने कहा घर की आउटर वॉल पे या सबसे बाहरी दीवार पे, या इवन आपके घर का जो दरवाजा है उसके गेट, जो मेन गेट है उसके बाहर लगाया आजकल। हाँ, सीधे दीवार से, कंपनी वॉल, कंपनी के पोल से आपके घर के दरवाजे पर चेक करके देखिएगा आज मेरे कहने पर। हाँ, जब आप पढ़, अभी मत जाइए, जब आप पढ़ लीजिएगा तब जाना, अभी नहीं जाना है, अभी नहीं जाना, ये सब देखना है, टच नहीं करना है, प्लीज सावधानी बरतनी है। सर ने कहा है तो सावधानी बरतनी है, चप्पल पहन के रहना है, स्लीपर होनी चाहिए, चाहे लेदर हो, चाहे, चाहे वो रबर स्लीपर हो, स्लीपर के बिना कोई भी चीज इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस को टच नहीं करना है। फिर के बाद क्या मिलेगा आपको? मैंने कहा वहां से मीटर से कनेक्शन आपके मेन स्विच में जाएगा। मेन स्विच में भी फ्यूज लगा होगा। ये फ्यूज मैंने कहा हम लोग लगाते हैं, ठीक है। और मेन स्विच का जो फ्यूज होता है वो दोनों को लगा होता है। किसको लगा होता है? मैंने कहा दोनों को लगा होता है। किन दोनों को लगा होता है? ये न्यूट्रल वायर और लाइव वायर दोनों में लगा होता है। मेन स्विच बॉक्स में जो फ्यूज लगा होता है वो दोनों को लगा होता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? डबल पोल स्विच। क्या? DP switch, double pole switch इसे कहते हैं मेन स्विच को, ठीक है ना। और क्योंकि ये आयरन का बना हुआ है इसीलिए इसको, इसमें करंट ना आ जाए इसीलिए इसकी भी अर्थिंग कर देते हैं। क्या चीज कर देते हैं? इसकी अर्थिंग कर देते हैं। इस पोल बॉक्स की, जो घर के बाहर स्विच बॉक्स लगा हुआ है, जो लोहे का लगा होता है स्विच बॉक्स, कहां लगा होगा? मीटर के बाद, मीटर के बाद लगा होगा। वैसे मैंने देखा है आजकल लोग बहुत खूबसूरत सा क्या करते हैं, उसमें अलमीरा बना दिए हैं। हाँ, वो एक अलमीरा टाइप का बना दिए, वुडन अलमीरा बना दिए, उसके अंदर दिखाई देता है, है ना, और उसमें बाहर से ताला वाला लगा देते हैं। क्या कहते हैं? आपके घर में भी ऐसा है, ऐसा ही सेटअप है कि जो मीटर है घर का, जिसमें मेन, मेन मीटर है, जिसको मेन स्विच कहते हैं, उसको घर के अंदर, यस, एक कबर्ड में टाइप में, लकड़ी के कबर्ड में या वुडन कबर्ड में क्या कर दिया गया, लगा दिया गया, स्विच लगा दिया गया। आपके घर में भी ऐसा किया गया है? हाँ लिख दीजिए, यस लिख दीजिए, लाइक कर दीजिए अगर ऐसा ही आपके घर में है तो। हाँ, टच नहीं करना है, सिर्फ देखना है, मैंने कहा दूर से। तो यहां से आपके घर में अब करंट आना शुरू हो जाएगा। ये मेन स्विच क्या करता है, ये ब्रेक करता है लाइव वायर को और न्यूट्रल वायर को एक साथ। इसीलिए मैंने कहा इसमें लगा होता है डबल पोल स्विच, ताकि आपके घर की सेफ्टी हो सके, आपके घर की सुरक्षा हो सके। आइए अब आगे बढ़ते हैं। घर के अंदर एक बार करंट पहुंच गई, हाँ, मेन स्विच के बाद आपके कमरों की बात आती है। कुछ इस तरीके से करंट दिखेगा आपके कमरों में आता हुआ। ये एक देखिए, ये एक रूम है, सोच लीजिए, इमेजिन करिए। हाँ, ये एक इमेजिन करिए, ये एक रूम है, ये जो स्क्वायर सा दिख रहा है ये रूम है, और इस चारों तरफ ये जो वायर लगी है ये लाइव वायर है, पूरे कमरे में चारों दीवारों पर, ठीक है, चारों वॉल्स पे क्या है, लाइव वायर है। और देखिए लाइव वायर को कनेक्ट किया गया इसी डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से। अब आप इसमें जो चाहे कनेक्शन कर सकते हैं। देखिए ऊपर लैंप लगा दिया गया है, लैंप लगाने, यस, इस लैंप को लगाने से पहले देखिए स्विच लगाया गया है और फ्यूज लगाया गया है। सिमिलरली एक सॉकेट लगाया गया है, सॉकेट थ्री पिन सॉकेट है। कैसे पता चल गया सर? तीन पिन है इसीलिए थ्री पिन सॉकेट है। सॉकेट क्या होता है? अरे भाई, जिसमें प्लग अंदर घुसता है उसे सॉकेट कहते हैं। सॉकेट में छेद बने होते हैं, उसके अंदर प्लग अंदर फिट हो जाता है। तो ये सॉकेट है, देखिए सॉकेट है, सॉकेट के साथ क्या दिख रहा है आपको? देखिए स्विच दिखाई दे रहा है, फ्यूज दिखाई दे रहा है, दिख रहा है। तो हर एक अप्लायंसेस के लिए एक सेपरेट क्या है, स्विच, एक सेपरेट फ्यूज। अगला एग्जांपल है इसमें फैन है, फैन के लिए भी क्या है, स्विच और फ्यूज। तो दोनों ही स्विच हो चाहे फ्यूज हो, दोनों को लाइव वायर में लगाना है। कहां लगाओगे? स्विच को लाइव वायर, फ्यूज को live wire. Sir live wire में क्यों लगाएंगे, न्यूट्रल वायर में क्यों नहीं लगा सकते हैं, अर्थ वायर में क्यों लगा सकते हैं? समझा, ठहर जा, अभी डिटेल में आपको इसको मैं प्रूफ के साथ, डायग्राम के साथ भी दिखाऊंगा कि इसको लाइव वायर में ही लगाते हैं और किसी वायर में नहीं लगाते हैं, और क्यों लगाते हैं ये भी बताऊंगा, अभी इसके बाद की बारी है। तो सबको, स्विच को और फ्यूज को दोनों को जोड़ना है, लाइव वायर में जोड़ना है, क्योंकि इसी के अंदर क्या है, करंट का इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है। तो इस तरीके से कोई भी डिवाइस, कितने भी और डिवाइसेस चाहें और जितने चाहें डिवाइसेस यहां पे जोड़ सकते हैं। तो any number of connections can be taken from this ring system. यही खास बात है, आपके और मेरे घर में लगा है। तो एक सेपरेट कनेक्शन, यस, हमारे घर में जो रिंग सिस्टम लगा है उसमें एक separate connection is taken for each appliance. हर एक अप्लायंस के लिए कनेक्शन यहां से लिया जा सकता है। एक नया मुझे क्या करना है, ट्यूबलाइट लगाना है, यहां लगा देंगे ट्यूबलाइट, बस यहां से रिंग सिस्टम से लाइव वायर से क्या करना है, कनेक्शन लेना है। तो लाइव वायर का बस कनेक्शन रिंग से निकाल लो, हो जाएगा। अच्छा, एक खास बात है, क्योंकि यहां पर करंट जो है वो लाइव वायर से ली जा सकती है सेपरेटली, तो किसी एक अप्लायंसेस के, फॉर एग्जांपल अगर हमारा लैंप किसी वजह से फ्यूज हो गया, ये लैंप क्या हो गया, फ्यूज हो गया, तो क्या हो गया, कोई फर्क पड़ेगा सॉकेट को, कोई फर्क पड़ेगा फैन को? जवाब है नहीं फर्क पड़ेगा, क्योंकि उनके पास अपनी अलग अलग क्या है, लाइव वायर्स हैं जुड़ी हुई, उनका सेपरेट फ्यूज है, so it does not affect their working. आइए एडवांटेजेस समझते हैं। तो एक तरह से देखा जाए करंट क्या होती है, एक पूरा कंप्लीट राउंड फ्लो करती है। ध्यान दीजिए, यहां पे रिंग सिस्टम में रिंग बन जा रही है, ध्यान से देखिए, एक चकोर सी रिंग बन जा रही है, इसीलिए इसका नाम है रिंग सिस्टम। ये जो ब्लू रंग की वायर देख रहे हैं, पूरा एक रिंग बना ले रही है और हर अप्लायंसेस को दो तरफ से करंट मिल रही है। जी हाँ, हर अप्लायंसेस को दो तरफ से, टू वेज से करंट मिल रही है, यहां से भी करंट मिल रही है, यहां से जा रही है, और एक यहां से करंट भी मिल रही है। तो अप्लायंसेस को दोनों तरफ से करंट मिल रही है, और इसी फायदे की वजह से क्या हो रहा है, कम कम इसके बाद क्या होगा, आपको कॉस्ट ऑफ वायरिंग और नहीं करनी पड़ेगी, आपको वायरिंग का ज्यादा खर्चा नहीं करना है। It reduces the cost of wiring, direct connection दे सकते हैं। और क्या खास बात है, कोई भी अप्लायंसेस आपको जोड़ना चाहते हैं बहुत आसानी से जोड़ सकते हैं, और किसी एक के फ्यूज होने से, फॉल्ट होने से, किसी एक अप्लायंसेस के बंद होने से, फैन के बंद होने से ट्यूबलाइट पे फर्क नहीं पड़ता है। पड़ता है क्या आपके कमरे में? आपके कमरे में फैन अगर खराब हो जाता है तो क्या होता है, ट्यूबलाइट भी बंद हो जाती है। क्या तुम्हारे रूम में ऐसा होता है? जी नहीं होता होगा। मैं मैं श्योर के साथ, श्योरिटी के साथ कह सकता हूं तुम्हारे घर में ऐसा नहीं होता होगा कि कि फैन खराब हो गया तो ट्यूबलाइट नहीं काम कर रही है, या ट्यूबलाइट खराब हो गई तो एसी काम नहीं कर रहा है। क्या ऐसा होता है? नहीं होता है, क्योंकि इन सबको सेपरेट लाइव वायर से, क्या अलग अलग लाइव वायर से फ्यूज और स्विच के साथ इन सबको सेपरेटली कनेक्ट किया गया है। किसी एक के न रहने से, खराब हो जाने से दूसरे पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। Thanks to this system. जी हाँ, thanks to the ring system. तो इसमें और सॉकेट्स, प्लग्स को प्लग या सॉकेट जोड़ना चाहते हो और जोड़ सकते हैं, नए प्लग्स, नए सॉकेट जोड़ सकते हैं, नए अप्लायंसेस को जोड़ना भी बहुत आसान है, बहुत लंबा या बहुत बड़ी वायर की जरूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि रिंग सिस्टम आपके पूरे कमरे को क्या करता है, कवर कर लेता है। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से क्या करना है, तार लेके नहीं आनी है। चलिए आइए समझते हैं इस डिवाइस को। देखिए, क्या आपने ये डिवाइस देखा है? हाँ, अगर देखा है तो मुझे लाइक प्रेस करके यस कर दीजिए। मैं आपके साथ, यस, मैंने कहा था, मैंने यस, मैं पिछले 30 सालों से आपके साथ यस सिर्फ और सिर्फ आईसीएसई स्टूडेंट्स के लिए कंटेंट बना रहा हूं। हाँ, वैसे लाइव नहीं बना रहा था इतने साल से, लाइव तो मैं पिछले डेढ़ या दो साल से ही बना रहा हूं, पर मैं पिछले 30 सालों से सिर्फ और सिर्फ आईसीएसई स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं। और मैं खुद भी यस आईसीएसई ही बोर्ड से पास आउट हूं। यस, वे बैक 1993, 1993, शायद आप लोग कोई पैदा भी नहीं हुए थे, तो 1993 पास आउट हूं, यस वे बैक। और तब मैं जब आईसीएसई बोर्ड से मैं पास आउट और मैंने जिस स्कूल से पढ़ाई की उसी स्कूल में, यस जिस स्कूल से मैं पढ़ा उसी स्कूल में मैं टीचर भी बन गया। ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। मैंने उसी टीचर्स के साथ, मेरे ही टीचर्स के साथ जिन्होंने मुझे पढ़ाया था, मेरे गुरुजनों के साथ, मेरे टीचर्स के साथ मैंने स्टाफ रूम शेयर किया, उनके साथ लंच शेयर किया। पहले जब शेयर किया था एज अ स्टूडेंट, और मुझे बहुत खुशी है कि मैं उसी स्कूल में, यह सेंट जॉन्स मेरोलीज का नाम है, वाराणसी में एक स्कूल है, हाँ एक मिशनरी स्कूल है वाराणसी में, सेंट जॉन स्कूल वाराणसी, हाँ मैं इसी में पढ़ा भी चुका हूं। और वैसे सेंट मैरीज रामनगर, हाँ अगर आप में से आ, सेंट मैरीज रामनगर नाम की प्लेस है, वहां पर भी है, मैंने उस पर भी कई साल तक नौकरी की है। जी हाँ, तो क्या कहना चाहता हूं, I have been a long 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 journey for teaching ICSE students. तो इसीलिए मुझे पता है कि किस तरह का पेपर आता है, और मेरे हजारों हजार स्टूडेंट्स हैं आपके जैसे लवली लवली स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं कंटेंट्स लगातार डिलीवर करता रहा हूं। तो मुझे कंटेंट भी मालूम है, मुझे सब्जेक्ट भी मालूम है, मुझे टॉपिक्स भी मालूम है, और मुझे यह भी मालूम है कि किस तरह का पेपर पैटर्न आ रहा है। Yes, I am always updating myself. मैं लगातार क्या करता हूं, अपने आप को अपने स्टूडेंट के हिसाब से यस अपडेट करता हूं, ऑफलाइन क्लासेस भी लेता रहता हूं। तो इसीलिए मैं डायरेक्टली आपके साथ टच में हूं। यस, तो कहने का मतलब यह है कि आपको जो कंटेंट मिल रहा है one of the best and the safest content मिल रहा है। इसके अलावा आपको कहीं भी कुछ भी किसी भी जगह से खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने इसको शिद्दत के साथ, किसके साथ, पूरे शिद्दत के साथ फॉलो कर लिया, ईमानदारी से मेरे साथ पढ़ लिया, इसके बाद मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, आंख बंद कर लो, आंख बंद कर लो और मुझे याद करो, कह दो Sir Tarun Rupani मुझे मदद करिए। हाँ, आंख बंद कर लो और फिर क्या करो, मेरे वीडियोस को पूरे देखो, पूरे लेसन को देखो, ईमानदारी के साथ देखो और फिर आंख बंद करके मुझे याद करो। मैं अगर तुम्हारे पास नहीं आ गया तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा जी। तो ये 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 एक पूरा कॉन्फिडेंस है, पूरा विश्वास है अपने टीचिंग पर, अपने स्टूडेंट्स पे, इस सुपरस्टार्स पे, क्योंकि जब हम काम करते हैं डेडिकेटेड के साथ काम करते हैं, पूरे जोश जज्बात के साथ काम करते हैं, मुझे पूरा यकीन है रिजल्ट तो आके रहेगा। सक्सेस तेरे पीछे भागेगी, तुझे नहीं भागना है, बस करना है अपना पूरा हंड्रेड परसेंट। तो अगर हम अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो रिजल्ट भी हंड्रेड से कम नहीं चाहिए। तो चलिए, फ्यूज की बात कर रहा था मैंने, थोड़ा सा एनर्जेटिक होना, यस, थोड़ा सा एक्साइटेड होना बहुत जरूरी था। तो फ्यूज आपने यूजुअली देखा है कुछ इस तरीके से दिखता है। ये ये चाइना मट्टी का बना हुआ दिखता है ना, ये जमीन पे गिरेगा तो टूट भी जाएगा। अब आप देखेंगे ये जो ये जो हिस्सा है फ्यूज का, है ना, ये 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 चीनी मिट्टी का बना होता है, देखा होगा आपने, तो क्ले का बना होता है एक्चुअली। तो इस तरफ यहाँ पे फ्यूज वायर लगी होती है, यहाँ पे मैं रेड रंग की वायर लगा रहा हूं इस पे, ठीक है, यहाँ लगी होती है इन दोनों के एंड पे, ये जा करके इसमें क्या हो जाता है, फिट हो जाता है। ये वाला हिस्सा यहां से निकल करके इसमें जाके फिट हो जाता है और फिट होने के बाद करंट फ्लो करने शुरू कर जाती है, क्योंकि यहां से यस लाइव वायर होगी तो यहां पे क्या होगी, न्यूट्रल वायर होगी, ठीक है ना। तो यहां पे कनेक्शन क्या हो जाता है, इसको कंप्लीट हो जाता है। देखिए इन दोनों के बीच में गैप है, यहां पर मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया यहां पर, देखिए यहां पर क्या है, गैप है, तो इसीलिए करंट क्या है, कंप्लीट नहीं है, सर्किट कंप्लीट नहीं है। अब ये देखिए ये लाइव वायर यहां से देखिए यहां पे ये वायर का टुकड़ा है, इस पीस ऑफ वायर को ही फ्यूज कहते हैं। This small piece of wire, ये छोटा सा पतला सा नन्ना सा मुन्ना सा ये जो तार का टुकड़ा है, इसी का नाम है, ठीक है। तो ये फ्यूज माउंटेड है, यस ये माउंटेड फ्यूज है, ये हैंड हेल्ड हो सकता है, हाथ से आप इसको निकाल सकते हैं। आपको अपने घर में ये दिखेगा, आपको टच नहीं करना है, याद रखिएगा, please do not touch it, ठीक है। ये बोन चाइना चाइना मटेरियल जो होता है ना, क्ले मटेरियल होता है जिससे कप अप बने होते हैं, उसी मटेरियल का बना होता है ये। अब वह बात है क्यों बना है, क्योंकि ये हाईली इंसुलेटिंग होता है, ये इंसुलेशन होता है, इसमें करंट पास नहीं होता है, इसीलिए इससे बना हुआ है। मेटल का क्यों नहीं बना है, समझ गया ना, क्योंकि ये इंसुलेटिंग मटेरियल है। तो ये एक छोटा सा डिवाइस है। तो फ्यूज क्या होता है, एक सेफ्टी डिवाइस है। क्या करता है, लिमिट दी करंट करता है। कीवर्ड मार्क कर लो, करंट की लेवल को काबू में रखता है। ये पतली सी तार, ये जो छोटी सी पतली सी तार दिख रही है, ये आपके पूरे घर की बिजली को बचाती है, आपके घर के डिवाइसेस को बचाती है। अगर कहीं एक्सेसिव करंट घर में आ गई तो हो सकता है, कई बार ऐसा हुआ होगा, आपके घर के पंखे, आपके घर की इवन टीवी, आपके घर के कीमती अप्लायंसेस डैमेज हो गए होंगे अगर घर में प्रॉपर फ्यूज नहीं लगा होगा।
तो फ्यूज क्या करता है, सेफगार्ड करता है, बचाता है हमारे घर में जो सर्किट से जो करंट आ रही है और हमारे करंट से जो अप्लायंसेस जुड़े हैं उनको डैमेज होने से बचाता है। ईमानदारी से लिखिएगा, आपके घर में क्या कभी ऐसा हुआ कि हाई वोल्टेज आ गया और आपके घर के कुछ अप्लायंसेस डैमेज हो गए? अगर हो गए हैं तो please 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 comment box में मुझे जरूर बताइएगा। हाँ, आप मुझे 101% श्योर है कि आप पूरी सावधानी बरतते होंगे, ऐसे किसी भी बिजली के अप्लायंसेस के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करिएगा, ठीक है, unless and until there is some senior in guiding to you. चलिए आगे बढ़ जाता हूं, अब आके बताता हूं कि फ्यूज किस पे डिपेंड करता है। फ्यूज डिपेंड करता है करंट की रेटिंग पर, कितना करंट आ रहा है, और दूसरा फ्यूज का रेडियस कितना है। याद रखिएगा, बहुत ज्यादा रेटिंग का फ्यूज लगा दोगे तो घर में एक्सेस करंट भी आ जाएगी। तो जो डिवाइस जिस तरीके का है, जितनी रिक्वायरमेंट ऑफ करंट है, उतना ही फ्यूज क्या करो, रखो, उससे थोड़ा कम रख दो तो ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। और फ्यूज किस पे डिपेंड नहीं करता है, लेंथ ऑफ द वायर पे डिपेंड नहीं करता है। फ्यूज बना किससे है, अब क्वेश्चन पूछोगे मुझसे, सर ये जो छोटी सी पतली सी तार होती है उसको फ्यूज कहते हैं, पर बनी किससे है? तो ये बनी है एक लो मेल्टिंग पॉइंट वाले मटेरियल से, एक ऐसे मटेरियल से जो रेजिस्टेंट वायर है। क्या है? हाई रेजिस्टेंट वायर है, इसका मेल्टिंग पॉइंट है, जल्दी से मेल्ट हो जाती है। इसीलिए क्या कहना चाहते हैं, थोड़ा सा भी करंट मिलने पर, हीट होने पर यह वायर जल्दी से टूट जाएगी, पिघल जाएगी। ऐसे मटेरियल से बनी है ये फ्यूज, ठीक है ना। अब फ्यूज बना यूजुअली किससे होता है? ज्यादातर कॉमनली फ्यूज जो बना होता है वो अलॉय का बना है। लेड का और टिन का, ये दोनों ही अच्छे मेटल नहीं है, ये दोनों ही गुड कंडक्टर नहीं है। और एक और वजह है इनको क्यों यूज करते हैं, एक तो रीजन मैंने बताया ये अच्छे कंडक्टर नहीं है तो रेजिस्टेंट वायर है ज्यादातर ये, और दूसरा इनका मेल्टिंग पॉइंट भी लो है, दैट इज वाई कितना है 250 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो ऐसे ऐसे मेटल्स के से बना होता है फ्यूज वायर जो कि हाई स्पेसिफिक रेजिस्टेंस वाला होता है, अर्थात इसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है और उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, ताकि एक्सेस करंट जैसे ही आए, रेजिस्टेंट हाई होने की वजह से वो हीट हो जाए और हीट होने की वजह से वो मेल्ट हो जाए। जब तार बीच से पिघल जाएगी, जल के टूट जाएगी, करंट घर में एक्सेस आएगी नहीं, आपका घर बच जाएगा, ठीक है। तो कॉपर और एल्यूमिनियम को क्यों नहीं यूज कर लेते हैं सर, इसकी फ्यूज वायर क्यों नहीं बनाते हैं? हाँ, मैंने देखा है बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने घर के फ्यूज वायर को कॉपर वायर से ही जोड़ देते हैं। ये थोड़ी लापरवाही है। कॉपर जो है वो यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि कॉपर का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है और दूसरा कॉपर का स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी लो है। जल्दी कॉपर क्या होगा, पिघलेगी भी नहीं, ज्यादा जल्दी कॉपर क्या होगी, गर्म भी नहीं होगी। इसीलिए कॉपर क्या होगा, लगाना रिस्की है। कॉपर की मत लगाना, जो बाजार में मिलती फ्यूज वायर है वही लेना चाहिए। अब हमारे जितने भी बड़े कॉस्टली अप्लायंसेज हैं, यस, उसमें आजकल ऐसे फ्यूज लग रहा है। देखिए ये ग्लास का बना फ्यूज है, यस, इसको कहते हैं कार्ट्रिज टाइप फ्यूज। क्या? कार्ट्रिज टाइप फ्यूज। इसकी खास बात क्या होती है, इसके कैप्स तो मेटल के बने होते हैं, ये मेटल के कैप बने होंगे ये दोनों साइड, पर बीच में क्या है, ग्लास है, और इसके अंदर यहां पर ये है फ्यूज वायर। देखिए कितनी छोटी सी फ्यूज वायर है। फ्यूज वायर दोनों मेटल एंड से, यस। तो आपके जितने बड़े और महंगे अप्लायंसेज आजकल आ रहे हैं, चाहे रेफ्रिजरेटर हो गया, एसी हो गया, गीजर हो गया, टेलीविजन हो गया, इन सब में महंगे अप्लायंसेज में छोटा सा, यस बहुत छोटा सा होता है। अगर आप कभी आ, अपने यस इन महंगे अप्लायंसेज को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, उसमें अंदर कहीं ना कहीं लगा होगा। ये भी क्या करता है, हाई वोल्टेज को क्या करता है, मैं ये जो बीच की वायर है, यहां से यहां से बीच की वायर क्या हो जाती है, फ्यूज हो जाती है, जिससे ये अप्लायंसेज खराब होने से बच जाते हैं। ठीक है, तो ये अप्लायंसेज के अंदर ही लगा होता है। आइए अब आगे बढ़ जाते हैं, क्यों हम फ्यूज वायर को लाइव वायर में जोड़ें। क्वेश्चन है कि फ्यूज वायर को कहां जोड़ें, तो मैंने कहा लाइव वायर में जोड़ें। तो लाइव वायर में क्यों जोड़ें, क्योंकि लाइव वायर से ही करंट फ्लो कर रही है। ठीक है, कहां से करंट आ रही है, लाइव वायर। तो जैसे ही क्या होगा, सर्किट में करंट एक्सीड करेगी, जैसे ही करंट ज्यादा आएगी तो क्या होगा, फ्यूज मेल्ट कर जाएगा। फ्यूज मेल्ट करेगा, सर्किट कट जाएगा, और जब सर्किट ब्रेक हो जाएगा तो आगे हमारे अप्लायंसेस पे करंट पहुंचेगी नहीं, हमारे अप्लायंसेस खराब होने से बच गए, बच गए, बच गए, बचा लिया। तो फ्यूज बचा लेता है। ठीक है, फ्यूज करंट को हमारे अप्लायंसेस तक पहुंचने से, हमारा अप्लायंस जैसे टेलीविजन, हमारा मोबाइल, अब सोचिए एक हाई करंट आपके घर में आ गई, हाँ आपके घर में प्रॉपर फ्यूज नहीं लगा था, या लगा था तो प्रॉपर रेटिंग का नहीं लगा था, और आपके घर में मोबाइल पे चार्जिंग, आपका मोबाइल चार्जिंग पे लगा था, यस मोबाइल उड़ जाएगा आपका हाई वोल्टेज की वजह से। तो thank God आपके घर में फ्यूज लगा हुआ है। देखिए अब जरा इसको ध्यान से देखिए, इस डायग्राम को, आपको इस डायग्राम में दिखेगा कि करंट इज फ्लोइंग, यहां पे आपको करंट फ्लो करते हुए नजर आ रही है, हाँ करंट फ्लो करते हुए नजर आ रही है, पर ध्यान से देखेंगे तो इसमें जो फ्यूज वायर है वो लाइव वायर में ऐड किया गया है। तो अप्लायंस पे जाने से पहले करंट को पहले कहां गुजरना पड़ेगा, पहले फ्यूज पे जाना पड़ेगा। अगर करंट ज्यादा होगी तो फ्यूज वायर यहां से आ, आ, मेल्ट हो जाएगी, टूट जाएगी। तो जैसे ही फ्यूज वायर टूट जाएगी तो करंट पहुंचेगी नहीं, मेरा अप्लायंस सेफ है, मेरा अप्लायंस बच जाएगा। ठीक है, इसीलिए फ्यूज को कहां लगाते हैं, लाइव वायर में। अब फ्यूज को लाइव वायर में लगाएंगे, हाई करंट होने पे ये सिचुएशन होगी। देखिए अब ये दोनों के बीच में क्या हो गया है, गैप क्रिएट हो गया है, क्योंकि फ्यूज वायर बीच से मेल्ट क्रिएट हो गई है और इसकी वजह से मेरा अप्लायंसेज सेफ है। तो कहां लगाया है, फ्यूज को लगाया है लाइव वायर में, और अप्लायंस ठीक पहले लगा हुआ है, जस्ट बिफोर द अप्लायंस लगाया गया है। ठीक है, क्योंकि लाइव वायर में क्या होता है, बहुत हाई पोटेंशियल होता है, करंट बहुत हाई पोटेंशियल में वहां से गुजर रही होती है। ठीक है, अब आते हैं फ्यूज को कनेक्ट करते हैं न्यूट्रल वायर में। देखिए क्या होगा, ये रहा, इस डायग्राम को देखिए, डायग्राम बड़ा कर दिया आपके सामने अप्लायंस में। यहां पर देखिए फ्यूज को कनेक्ट किया गया है, लाइव वायर तो जा रही है, देखिए करंट सीधे हमारे अप्लायंसेस को मिल रही है। मेरा अप्लायंसेस है A double P A appliance, मैंने लिख दे रहा हूं, यहां पे अप्लायंस है हमारा, तो करंट इसको मिल रही है, यहां पर फ्यूज है, ये रहा एफ लिख दिया फ्यूज के लिए। तो यहां पर फ्यूज कहां पर है, एक बार करंट अप्लायंस को मिल चुकी है, हमारे अप्लायंस को करंट मिल रही है बिना फ्यूज के। देखिए क्या होगा, अप्लायंस यहां पर सेफ नहीं है। अब क्या होगा, जब करंट लौटेगी तो फ्यूज मिलेगा उसको, और कहां लगा है फ्यूज, न्यूट्रल वायर में लगा है। तो अगर फ्यूज ब्रेक भी हो जाएगा, फॉर एग्जाम्पल फ्यूज यहां पर क्या हो जाएगा, ब्रेक भी हो जाएगा, तो भी करंट का सप्लाई, करंट का सप्लाई अप्लायंस को मिलता रहेगा, हाई पोटेंशियल मिलता रहेगा, और हमारा अप्लायंसेस, यस, क्या हो जाएगा हमारा अप्लायंस, अरे भाई अप्लायंस जल जाएगा, इतनी ज्यादा करंट दोगे तो क्या हो जाएगा, अप्लायंस जल जाएगा, क्योंकि हाई पोटेंशियल इस करंट से मिलता रहेगा यहां से, है ना, क्योंकि सर्किट तो ब्रेक ही नहीं हुआ इसका। जब सर्किट ब्रेक नहीं हुआ और सर्किट कंप्लीट होता रहा हर बार, तो यहां से करंट पहुंचती रहेगी, अप्लायंसेस ब्लो ऑफ हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए बहुत अनसेफ होगा अगर हम क्या करेंगे, यस, न्यूट्रल वायर में लगाएंगे। ध्यान दीजिएगा, आप क्लियर हो गया न्यूट्रल वायर में क्यों हम लोग क्या करते हैं, फ्यूज नहीं लगाते हैं, वरना क्या होगा, फ्यूज के ब्लो ऑफ होने के बावजूद भी हमारा अप्लायंस क्या हो जाएगा, हाई पोटेंशियल रिसीव करता रहेगा करंट का और उड़ जाएगा, ठीक है। अगर आप गलती से ऐसे अप्लायंस को छू देंगे ना, क्योंकि आप तो सोचेंगे फ्यूज ब्लो ऑफ हो गया है, आप सोचेंगे करंट नहीं है, पर उस समय उसमें करंट होगा और आपको भी शॉक लग जाएगा, वो भी बहुत खतरनाक वाला, तो फेटल शॉक लग सकता है। इसीलिए बहुत अनसेफ है, बहुत गलत है अगर आप फ्यूज को न्यूट्रल वायर में यूज करें। अब आता है कि फ्यूज कितने रेटिंग का लगाएं। हाँ सर, फ्यूज कितने रेटिंग का लगाएं? तो अगर आपको फ्यूज की रेटिंग समझनी है तो बेसिकली समझना है कि डिवाइस कौन सा है पहले। हाँ, अगर छोटा डिवाइस है जैसे कि ट्यूबलाइट्स हैं, एलईडी बल्ब्स हैं, हाँ आपका मोबाइल का चार्जर भी है भाई, तो ऐसे डिवाइस जिनको बहुत लो करंट चाहिए होती है, मैंने एग्जांपल दिया ये फैन, ट्यूबलाइट्स, बल्ब्स, या आपके मोबाइल का चार्जर हो गया, आपका स्पीकर अगर वाला है, ब्लूटूथ स्पीकर है, तो इन सब चीज़ों को चार्ज करने के लिए बहुत हाई करंट नहीं चाहिए होता है। तो उसके लिए पांच एम्पियर वाला फ्यूज लगा दीजिए। कौन सा? फाइव एम्पियर रेटिंग वाला फ्यूज लगा दीजिए, क्योंकि करंट रिक्वायरमेंट इनकी लो है। अब घर के क्या सारे डिवाइस इतने छोटे हैं? मैंने कहा नहीं नहीं नहीं। और आपका एसी, आपके घर में लगा गीजर, आपके घर में लगा रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, ये बड़े डिवाइसेस हैं। हाँ, ये सब बड़े साइज में भी बड़े हैं और करंट भी इनको बड़ा चाहिए। हाँ, तो इनके लिए क्या करो, 15 एम्पियर वाला, कितना, 15 एम्पियर वाला फ्यूज लगाओ। तो फ्यूज की रेटिंग ज्यादा लगाओगे, ज्यादा करंट मिल पाएगी, और उसके बियॉन्ड अगर करंट जाएगी तो वो डिवाइस क्या हो जाएगा, खराब नहीं होगा, क्योंकि फ्यूज तो उड़ जाएगा, ब्लो ऑफ हो जाएगा। समझ गए ना? तो आपको ध्यान देना है लाइट फैन सर्किट्स में लिए, अर्थात जहां पर करंट कम चाहिए, 5 एम्पियर का फ्यूज लगाइए। 5 एम्पियर का फ्यूज लगाएंगे तो 5 एम्पियर के बियॉन्ड ये करंट कैरी नहीं करेगा, 5 एम्पियर तक ही करंट क्या करेगा, देगा। और अगर आपको ज्यादा करंट चाहिए तो आप 15 एम्पियर वाला 50 ए, ये एम्पियर एम्पियर बार बार आ रहा है सर, अरे ampere is the unit for measuring current, current को मेजर करते हैं एम्पियर में। तो अगर 15 एम्पियर का लगा देंगे तो पावर हाई मिल पाएगा, हाई करंट आ पाएगा। मैंने बताया ऐसे devices AC, geyser, washing machine, और वो 15 एम्पियर तक करंट को क्या कर सकता है, सह सकता है। ठीक है, अब रेटिंग ऑफ द फ्यूज का अगर फॉर्मूला निकालना हो तो क्या निकालना है, फॉर्मूला याद कर लीजिए, एक छोटा सा एमसीक्यू या न्यूमेरिकल इस पे बन सकता है। इस चैप्टर पे न्यूमेरिकल नहीं है इसीलिए टेंशन मत लीजिए, पर एक छोटा सा क्वेश्चन बन सकता है। करंट रेटिंग ऑफ फ्यूज निकालने के लिए क्या करेंगे, पावर, टोटल पावर उस अप्लायंस को कितना चाहिए ऊपर रखेंगे, upon voltage, total power upon voltage, जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, Current rating of the fuse. याद रखिएगा current rating of the fuse ampere में मेजर किया जाता है। किसमें मेजर किया जाता है, एम्पियर में। ठीक है, कौन सा फॉर्मूला लगाए थे, P is equal to VI, इस फॉर्मूले से प्रूव किया गया है। ठीक है, इस फॉर्मूले से डिराइव किया गया ये formula, P that is power is equal to potential difference into current, और वोल्टेज को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया है। देखिए वोल्टेज नीचे चला आया है, पावर अपॉन वोल्टेज कर दिया नीचे तो बन गया करंट। ये करंट किसका है, current rating of the fuse का फॉर्मूला है। समझ गया ना, तो इस फॉर्मूले से डिराइव किया गया है। आजकल एक नया टाइप का फ्यूज आ रहा है, हाँ एमसीबी, छोटा सा फ्यूज होगा, आपके हर कमरे में लगा होगा। अपने कमरे के स्विच बोर्ड पे जरा ध्यान दो। हाँ, जहां तुम बैठे हो अभी, इस समय बैठे हो, जरा अपने कमरे का स्विच बोर्ड देखो। कहीं आपके कमरे में स्विच बोर्ड, स्विच बोर्ड जानते हो ना, जहां बहुत सारे स्विच लगे हैं, उस पर ध्यान दो। हाँ, मेरे कहने पे जरा पलट के देखो आंखें, तो आप देखोगे कि उसमें बहुत सारे स्विच लगे हैं, प्लस एमसीबी लगा हुआ है। आजकल कमरे कमरे में, हर एक कमरे में भी एमसी लगे लगे हुए हैं, एमसीबी लगे हुए हैं। आपके जो घर का जो मेन स्विच बोर्ड है, इवन वहां भी अलग अलग कमरों की जो लाइंस जा रही हैं उनके लिए भी एमसीबी लगा हुआ है। क्या है ये एमसीबी? ये आज के जमाने का स्विच है। हाँ, आज के जमाने का फ्यूज है, स्विच नहीं है, फ्यूज है। तो एमसीबी क्या करता है, एमसीबी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर है। ये इंडिविजुअली हर एक सर्किट को ब्रेक कर सकता है।
कोई पर्टिकुलर डिवाइस के लिए, आपके एसी के लिए भी एमसीबी लगा होगा। सच में कह रहा हूं, आपके जितने बड़े और महंगे डिवाइसेस हैं उनके लिए सेपरेटली, रूम्स के लिए सेपरेटली एमसीबी लगा हुआ है। तो जैसे ही हाई वोल्टेज उस रूम में पहुंचा, उस डिवाइस में पहुंचा, अपने आप यस माइक्रो सेकंड्स में वो क्या हो जाएगा, स्विच क्या करेगा, वो डाउन हो जाएगा, वो फ्यूज डाउन हो जाएगा। टूटेगा नहीं फ्यूज, याद रखिएगा, ये ये बर्न करने वाला फ्यूज नहीं है कि मेल्ट हो जाएगा तो बार बार फ्यूज वायर लगानी पड़ेगी, नहीं नहीं, ये मॉडर्न जमाने का फ्यूज है, नाम है MCB, miniature circuit breaker. Circuit को सिर्फ क्या कर देगा, तोड़ देगा, आपके डिवाइस को बचा लेगा। तो जैसे ही घर में शॉर्ट सर्किटिंग होगी, जैसे ही हैवी करंट घर में पहुंचेगी, एमसीबी अपने आप को कट से आवाज आएगी, कट कट से आवाज आएगी और एमसीबी नीचे गिर जाएगा, जिसको हम कहते हैं एमसीबी ट्रिप कर गया। कई बार बोलते हैं अरे एमसीबी ट्रिप कर गया भाई, एमसीबी ट्रिप कर, देखो देखो क्या है प्रॉब्लम। तो वेरी वेरी शॉर्ट टाइम में, कितना 25 मिली सेकंड्स के अंदर ये क्या करता है, अपने आप को ट्रिप कर लेता है, सर्किट ब्रेक कर देता है और आपके डिवाइसेस बच जाते हैं। इसीलिए बड़ा कमाल का फ्यूज है एम, हाँ फ्यूज है एमसीबी। आइए स्विच की बात करते हैं। हाँ भाई, तुम दिन भर, मुझे लगता है दिन में कई बार स्विच ऑन ऑफ, अपने स्कूल में भी क्लासेस का, हाँ क्लास में भी फैन के लिए ऑन ऑफ, बाहर जाते होगे अगर गेम्स पीरियड के लिए, पीटी पीरियड के लिए, तो स्विच ऑफ करके चले जाते होगे, एंटर करते होगे फिर ऑन कर देते हो, क्या कहते हो? अपने रूम्स में भी ऐसा ही करते होगे। यहाँ तक मतलब मुझे लगता है कि आपके पेरेंट्स भी आपको बार बार टोकते होंगे, याद दिलाते होंगे कि सुनो पंखा बंद करके बाहर निकलो, लाइट बंद करके बाहर, क्यों, क्या कहते हो? तो बिजली बचाओ भाई, यस सेव इलेक्ट्रिसिटी। तो ये स्विच है जिसे आप यूज कर रहे हैं ऑन ऑफ करने के लिए। तो ये करंट के ऑन करने से या स्विच के ऑन करने से करंट फ्लो करना शुरू हो जाता है, ऑफ करने से सर्किट ब्रेक हो जाता है, बस। तो ये ऑन ऑफ डिवाइस है। क्या है? हाँ सही वर्ड सुना, ऑन और ऑफ करने वाला डिवाइस है और हमेशा लाइव वायर में कनेक्ट करते हैं। क्या करते हैं, कहां कनेक्ट करते हैं? लाइव वायर में। फ्यूज को भी लाइव वायर में कनेक्ट करते हैं। स्विच दो टाइप के मिलेंगे, सिंगल पोल, डबल पोल। जो सिंगल पोल स्विच होता है वो अप्लायंसेस के पहले लगाया गया होता है, जस्ट बिफोर द अप्लायंस. जैसे यहां पर आपका है एसी, ये है आपका विंडो एसी, ठीक है, और इस एसी को ये दो वायर मिल रही है। चलिए मैंने दो वायर दिखा दी, ये रेड रंग की वायर जो है ये लाइव वायर है, दिख रहा है, तो यहां पर लग जाएगा फ्यूज, यहां पे लग जाएगा फ्यूज, लाइव वायर में लग जाएगा फ्यूज, लाइव वायर में लग जाएगा एक स्विच। मैंने एस लिख दिया, स्विच, समझ गए ना? तो स्विच, फ्यूज और ये आपका अप्लायंस। हाँ ये अप्लायंस आपका है एसी।
समझ गए ना, ऐसे काम करता है। तो जो स्विच स्विच हमने लगाया, कहां लगाया, सिंगल पोल स्विच है, तो ये अप्लायंसेस के स्टार्ट पे, के बिगनिंग में लगाया जाता है ताकि करंट को स्टार्ट या स्टॉप किया जा सके। ठीक है, सिंगल पोल है इसीलिए क्या करेगा, जब ये ऑफ करेगा तो सिर्फ लाइव वायर को ही कंट्रोल करता है। क्या, सिर्फ लाइव वायर को ही क्या कर सकता है, ब्रेक कर, सर्किट ब्रेक कर सकता है। जबकि डबल पोल स्विच घर में एक ही लगा है। कहां लगा है डबल पोल स्विच, कहां लगा है डबल पोल स्विच, घर के मेन स्विच में। याद रखिए आज के लेसन के स्टार्टिंग में मैंने आपको मेन स्विच दिखाया था। हाँ, अगर अभी लेट देख रहे हो तो प्लीज स्टार्टिंग से पूरा वीडियो देखना, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। मेन स्विच घर के मीटर के ठीक बाद, घर में जो किलोवाट आवर मीटर लगा है घर के बाहर, घर के बाहर जो बिजली के खंबे से आई तार, यस मेन वायर के बाद जो पहला मीटर लगा होता है उसके बाद आता है ये मेन स्विच। ये जो मेन स्विच होता है जो आगे जाके घर में क्या होता है, पूरे घर में बिजली सप्लाई देता है, इसके अंदर लगा होता है। इसके अंदर डबल पोल स्विच लगा होता है। कौन सा पोल? डबल पोल स्विच लगा होता है। डबल पोल स्विच की खास बात क्या होती है, ये दोनों लाइव को और न्यूट्रल को, दोनों को एक साथ एक साथ डिस्कनेक्ट कर सकता है। बहुत सेफ्टी के लिए, एक्सेस सेफ्टी के लिए, ठीक है, घर में किसी भी तरह की यस दुर्घटना से बचा सकता है। तो अब क्वेश्चन आता है, सर ये स्विच को लाइव वायर में आप बार बार कह रहे हैं कनेक्ट करते हैं, क्यों सर? आइए आपको फिर से डायग्राम दिखाते हैं, डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा, एक्सप्लेनेशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट डायग्राम है। आइए देखिए जरा इस डायग्राम को। अब आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे कि एक स्विच है, ये दिखाई दे रहा है, और स्विच लगा है लाइव वायर में, ये लिखा है लाइव वायर, ये रही लाइव वायर, यहां पे लगा है स्विच, कहां लगा है? लाइव वायर में लगा है। स्विच ऑन करेंगे बल्ब जलने लगेगा, ठीक है, स्विच ऑन पोजीशन में बल्ब जलने लगेगा। स्विच ऑफ कर देंगे बल्ब बुझ जाएगा, ऑफ कर देंगे बल्ब नहीं जलेगा, खत्म। तो स्विच ऑन ऑफ डिवाइस है, तो कंफर्म हो गया। कहां लगाया है? लाइव वायर में ही लगाया है, यहां भी लाइव वायर में लगाया है। यहां पे एक सर्किट देखिए कंप्लीट हो रहा है, देखिए कैसे पता चल रहा है कंप्लीट हो रहा है, देखिए पैसेज कहीं छूट रहा है बीच में, नहीं छूट रहा है, तो करंट के पैसेज बने हुए हैं, पूरा सर्किट कंप्लीट है। यहां पे देखिए क्या है, बीच में ये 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 गैप है कि नहीं, यहां पे मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया है, यहां पे जो क्वेश्चन मार्क लगाया है सर्किट क्या हो गया, ब्रेक हो गया है, क्योंकि स्विच ऑफ है इस समय। जब स्विच ऑफ है तो सर्किट कंप्लीट नहीं है, बल्ब जल नहीं रहा है, ठीक है। ये तो हो गया केस की बल्ब स्विच को कहां लगाना चाहिए, लाइव वायर में लगाना चाहिए ऑन और ऑफ करने के लिए। अब क्या होगा अगर इसको न्यूट्रल वायर में लगाएं? आइए, अभी तो मैंने लगाया लाइव वायर में। अगला डायग्राम देखिए, अब ध्यान से देखिए, अब हम स्विच कहां लगा रहे हैं जरा देखिए ध्यान से। अब हमने स्विच लगाया है, ये रही लाइव वायर, क्या यहां स्विच लगा है? नहीं लगा है, तो करंट यहां पे बल्ब को मिलेगी, बल्ब जलेगा, रोशनी देगा। अब मैं स्विच ऑन कर रहा हूं, देखिए स्विच ऑन है। क्या हो रहा है? स्विच कहां लगाया गया है? न्यूट्रल वायर में लगाया गया है। स्विच लगा हुआ है न्यूट्रल वायर में, देख लीजिए ऑन है, बल्ब जलता रहेगा। अब मैंने क्या कर दिया, फिर से देखिए लाइव वायर से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स बल्ब को मिल रहे होंगे, तो यहां पर भी क्या हो रहा है, बल्ब जल रहा है जबकि स्विच ऑफ है। कैसे पता चल रहा है सर ऑफ है आपको? देख लीजिए स्विच टच नहीं कर रहा है यहां पर, ये देखिए, तो ये गैप दिख रहा है बीच में, तो स्विच ऑफ है फिर भी बल्ब जल रहा है। कितना अनसेफ है ये डिवाइस, कितने खतरे में है। आप तो गलती से महसूस करेंगे ही नहीं अगर आपने बल्ब की जगह कोई आयरन का प्रेस रखा होता, सोचिए, इमेजिन करिए, और आपको पता ही नहीं है कि स्विच ऑफ है और आप सोच रहे हैं प्रेस तो गर्म होगी ही नहीं, पर आप छुएंगे तो आपको करंट या हाई हीट लग सकती है। क्या कहते हो? क्योंकि तब आपको पता ही नहीं चल पाएगा, बल्ब तो दिखाई दे रहा है इसीलिए आप पता कर लेंगे, समझ गया ना? So it is very deceptive and dangerous, बहुत खतरा है, याद रखिएगा, क्योंकि अगर आपने स्विच को लाइव वायर में कनेक्ट नहीं किया तो करंट तो मिलती रहेगी, हाई पोटेंशियल तो मिलता रहेगा, समझ गए ना? तो खतरा है। Live terminal wire and neutral wire, yes, दोनों ही उस समय क्या हो जाती हैं, यस, जीरो हो जाती हैं। ध्यान दीजिएगा, इट इज वेरी डिसेप्टिव, मतलब धोखा देने वाला, और dangerous to connect a switch in a neutral wire, ठीक है ना? क्योंकि न्यूट्रल वायर में करंट क्या होगी, फ्लो करती रहेगी। आपकी नजर से करंट लगेगा फ्लो नहीं कर रही है, आपको ऑफ दिख रहा होगा, ठीक है, आपको लगेगा नो करंट हो रही है, और नो करंट के बावजूद क्या हो जाएगा, सर्किट कंप्लीट है, सर्किट कंप्लीट है तो करंट लगती रहेगी, ठीक है ना। जब आपको इवन घर में जब कोई रिपेयर कराना होता है, यस, अगर कोई चीज आपको रिपेयर भी करानी होती है, घर में कोई डिवाइस खराब हो जाता है, तो आपको क्या करना चाहिए, लाइव वायर को, सर्किट को ब्रेक कर देना चाहिए। यस, जब आप टच करते हैं लाइव वायर को, अगर कोई टच करता है लाइव वायर को, तो करंट पर्सन की बॉडी में चली जाती है। कहाँ चली जाती है? क्यों हमारी बॉडी में करंट क्यों आ जाती है, उतर क्यों जाती है? क्योंकि हम लोग गुड कंडक्टर है। Yes, human body is a very good conductor. इसीलिए फिल्मों में देखा होगा आपने कि किसी को एक को करंट लगता है, वो करंट में कांप रहा होता है, दूसरा व्यक्ति उसको आके छूता है कि उसको हटाएं, तो उसको भी क्या होता है, करंट लगती लगती वो भी कांप रहा होता है, उसके बदले तीसरा और तीसरे के बदले चौथा। कई फिल्म के यस ऐसे कॉमेडी सीक्वेंस में आपने देखा होगा, पर रियल लाइफ में कोई कॉमेडी नहीं हो रही है। ध्यान दीजिएगा, रियल लाइफ में कोई कॉमेडी नहीं हो रही है। करंट आपसे दूसरे को व्यक्ति को, आपके घर के लोगों को और इवन सारे परिवार को पहुंच सकती है। तो प्लीज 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 जब आप करंट के आसपास रहें, स्विच ऑन ऑफ करें, वेयर स्लिपर्स।
पैर में स्लिपर्स पहनिए, चाहे रबड़ पहनिए, चाहे, क्योंकि ताकि अर्थ कनेक्शन आपका हुआ ना रहे, ठीक है ना। तो अगर घर में किसी वायर में फॉल्ट हो, लाइव वायर में फॉल्ट हो, मेटेलिक बॉडी में फॉल्ट हो, तो प्लीज सेफ रहिए, उसको टच मत करिए। Please do not touch if there is any fault और मिस्टेक इन दी अप्लायंस, ठीक है ना। स्विच को कनेक्ट बहुत सावधानी से करना है। क्या सेफ्टी प्रिकॉशन करना चाहिए जब स्विच यूज करें? तो मैंने पहले ही बताया, जब स्विच यूज करिए तो कभी भी गीले हाथ से मत यूज करिए। यस, वेट हैंड्स मत यूज करिए, क्योंकि हाथ गीला है तो हाथ में है पानी, पानी होने की वजह से कंडक्टिंग लेयर बन जाती है, आपके और करंट के बीच में क्या हो जाता है, एक कंडक्शन तैयार हो जाता है, एक, एक लिंक तैयार हो जाता है, और ये लेयर क्या कर सकती है, आपके बॉडी में करंट छा सकती है। इसीलिए नहा के आने के बाद, जब आप नहाने जा रहे हैं या नहा के सॉरी नहा के आ रहे हैं, आपका शरीर गीला है या आप वॉशरूम से आके हाथ धो रहे हैं, तो प्लीज स्विच ऑन ऑफ मत करिए तब तक जब तक आपका हाथ ड्राई ना है, ठीक है। ये सावधानी मेरे करेंगे सारे सुपरस्टार्स। आइए आगे बढ़ते हैं और एक, एक स्विच करने से पहले यस घर की रक्षा करने का एक तरीका और बताता हूं, नाम है अर्थिंग। तो अर्थिंग है पहला लोकल अर्थिंग, ये हम अपने घर में खुद कराते हैं। ये अर्थिंग मतलब अर्थ से कनेक्शन कराना, धरती मां से कनेक्शन कराना बिजली का, क्योंकि धरती मां तो सबकी मां है, सारी बिजली ले लेगी और कुछ नहीं होगा, सारा यस इलेक्ट्रिसिटी एब्जॉर्ब कर लेगी धरती, समझ गया ना। तो अगर लाइव वायर, ध्यान से सुनना, अगर लाइव वायर क्या हो, धरती को टच कर रही हो, ग्राउंड को टच कर रही हो, खेतों को टच कर रही हो, पानी को नहीं, खेतों को टच कर रही हो, तो भी क्या होगा, सारा करंट चला जाएगा अंदर, किसी की जान नहीं जाएगी। तो वो करंट खेतों के अंदर चला जाए, जमीन के नीचे चला जाए तो कितना सेफ है। आओ, इसी को कहा गया है लोकल अर्थिंग। तो लोकल अर्थिंग करने के लिए क्या करना पड़ता है? लोकल अर्थिंग पहली बात है करते कहाँ हैं हम? अपने घर के अप्लायंसेस, जो मेरे घर में लोहे के अप्लायंस हैं भाई, एसी है, लोहे की बॉडी है, कूलर जो लोहे वाली बॉडी वाले कूलर हैं, है ना, या इवन फ्रिज है, जो रेफ्रिजरेटर्स हैं वो भी लोहे की बॉडी वाले हैं, उनमें बड़ा खतरा है। क्या खतरा है सर उसमें, आप पूछेंगे ना। खतरा यह है कि अगर इनकी बॉडी में कहीं करंट आ गया तो क्या होगा सर? फ्रिज तो मम्मी बहुत बार खोलती है, क्या बात कहते हो, आयरन प्रेस तो मम्मी बहुत बार चलाती हैं, तो आयरन प्रेस तो आयरन का बना होता है, लोहे का बना होता है, क्या उसमें करंट नहीं आ सकता है क्या? जरूर आ सकता है। तो उसमें अगर करंट आ गया तो घर वालों को कितना खतरा है। आपने सुना ही होगा कई कई घरों में करंट लग जाता है, लोग बीमार हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, मर जाते हैं, सुना होगा ना। तो वो करंट इसकी वजह से बचाया जा सकता है। आइए समझते हैं कैसे। तो लोकल अर्थिंग क्या होता है, जहां पे हमारे घर का मीटर लगा है, मैंने बताया था हमारे घर में जो मीटर लगा है, किलोवाट आवर मीटर लगा है, उसके नजदीक करना पड़ता है। क्या करते हैं, दो से तीन मीटर गहरा गड्ढा, देखिए ये घर के बाहर जहां मेन घर है हमारा, यहाँ से पोल से स्विच आया है, वहां के बाद की बात कर रहे हैं। देखिए घर के बाहर क्या कर दिया, ग्राउंड है, ग्राउंड में गहरा गड्ढा किया है। ये कितना गड्ढा है, दो से तीन मीटर नीचे गहरा गड्ढा है, दो से तीन मीटर नीचे डीप गड्ढा खोद दिया है। और क्या किया है, एक मोटा कॉपर का पाइप, जिसको मोटा कॉपर का रॉड कह रहे हैं, और उसके अंदर एक मोटी कॉपर की वायर है। देखिए ये कॉपर पाइप है, ये जो हॉलो पाइप है किसका है, ये कॉपर का पाइप है, ये कॉपर का पाइप है। और इस कॉपर के पाइप के अंदर बीचों बीच क्या है, कॉपर की वायर, अंदर मोटी सी थिक सी थिक सी कॉपर की वायर लगा दी गई है। ये कॉपर की वायर नीचे आकर के एक कॉपर के प्लेट से, ये नीचे देखिए एक बड़ा सा मोटा सा कॉपर, सब जगह कॉपर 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 क्यों यूज कर रहे हैं सर? क्योंकि ये वेरी वेरी गुड कंडक्टर है और महंगा भी नहीं है। सिल्वर इससे बेटर होता है, पर सिल्वर तो बहुत महंगा होगा ना, इसीलिए कॉपर की वायर यूज करते हैं, बेस्ट कंडक्टर है आफ्टर सिल्वर। तो थिक कॉपर प्लेट से इसको जोड़ दिया गया है। देखिए अब ये क्या करेंगे, जमीन के अंदर गाड़ देंगे और साथ में इसमें क्या डाल देंगे, यहां पर mixture of charcoal, that is कोयले का मिक्सचर और सॉल्ट का, ताकि इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि अर्थ कनेक्शन बना रहे, ताकि इसके अंदर मॉइस्चर बना रहे। और इससे क्या फायदा होगा, इस तार से फायदा क्या होगा, ये तार जो बाहर निकल रही है, ये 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 वायर, ये वायर हमारे घर के मीटर में, ये लिखा है ना to earth connection at kilowatt hour meter, ये हमारे घर के जो मीटर हैं उससे जोड़ते हुए हमारे घर के हर एक डिवाइस, हमारे घर में जो जितने भी डिवाइसेस हैं उनसे ये कनेक्ट हो जाएगी। अब उसके बाद अगर कोई भी डिवाइस आपके घर में जो आयरन का बना है या मेटलिक बॉडी है जिसकी, उसमें अगर हाई करंट आएगी तो वो हाई करंट इसके द्वारा, यहाँ के द्वारा वो करंट कहाँ चली जाएगी, अर्थ में चली जाएगी और आपके घर वाले सुरक्षित हो जाएंगे। समझ गया ना? इसको कहते हैं लोकल अर्थिंग। लोकल अर्थिंग आपके घर के अर्थिंग के सेटअप को तैयार करने में मदद करती है। आपके घर के अंदर अर्थ कनेक्शन बना रहे, एक्सेस करंट आपकी बनी रहे, इसीलिए लगाया गया है। तो लोकल अर्थिंग क्या करती है, आपके घर में अगर शॉर्ट सर्किट हो जाए, एक्सेस करंट आ जाए, इन सब की करंट को घर के घर के अंदर, यस, घर के डेप्थ में ले जाती है। अदरवाइज क्या होगा, आपकी वायर हीट हो जाएगी और आपके घर में आग भी लग सकती है, एक्सेसिव हीटिंग भी हो सकती है। या आप देखिए किसी अप्लायंस के साथ भी अर्थिंग कर सकते हैं। मैंने कहा हर एक अप्लायंस, चाहे वो आयरन का प्रेस हो, आपके पास एसी है, हाँ सब में सब में अर्थिंग हो रही है आजकल। जरा इसको ध्यान से देखिए, इमेजिन करिए ये आपके पास एक बड़ा सा अप्लायंस है। चलिए मैंने मान लिया कि ये एक एसी है, ये एक बड़ा सा एसी है, ये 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 एक बड़ा सा एसी है।
और एसी का मेटेलिक बॉडी है ये, ठीक है, मेटेलिक बॉडी है बाहर से, ठीक है। तो जब आप देखेंगे कि लाइव वायर आ रही है, लगा है फ्यूज, उसके बाद लगा है स्विच, और ये लाइव वायर टच कर रही है इस बॉडी, क्या नाम है इस बॉडी को, देखिए किसकी बनी है, मेटेलिक बॉडी है। ये एसी का जो अंदर का मेटेलिक बॉडी है, जो पूरे मेटल की बॉडी है, उससे टच कर रही है। दिख रहा है, ध्यान से देखिए, इसको टच कर रही है। अब ये लाइव वायर अगर यहां से, यस, इसके ऊपर जो प्लास्टिक की कोटिंग होती है, जो इंसुलेशन की कोटिंग होती है, अगर वो कुछ दिन बाद क्या हो जाए, हट जाए तो क्या होगा, इमेजिन करिए भाई। आपको पता है ना, वायर के ऊपर, ये देखिए मैं दिखा रहा हूं, ये देखिए वायर के ऊपर ब्लैक रंग की आपको वायर दिख रही होगी। एक्चुअली लाइव वायर इसके अंदर है, ये तो प्लास्टिक की कोटिंग है ऊपर जो इंसुलेशन कर रही है, है ना, मेरे हाथ में करंट नहीं लग रही है, इसके अंदर है, इसके अंदर है। अगर ऊपर छिलका निकाल दिया जाए तो, तो सोचिए यही हो रहा है, यहां से इस लाइव वायर का कोटिंग हट जा रहा है मेटेलिक केस से, और इस पॉइंट पर क्या हो जा रही है, करंट इस बॉडी में आ जा रही है। और सोचिए हमारी मम्मी या हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको टच कर रहे हैं, तो करंट तो हमें भी लग जाएगा, लग जाएगा कि नहीं लग जाएगा? तो इसी को बचाने के लिए क्या किया गया है, देखिए एक अर्थ कनेक्शन इसकी बॉडी पे दे दिया गया है। क्या दे दिया गया है, ये देखिए एक अर्थ कनेक्शन दे दिया गया है। अब यहां से अगर करंट आएगी भी तो ये करंट अर्थ के द्वारा, यस, अर्थ में चले जाएगी, जो हमने लोकल अर्थिंग की थी वहां चले जाएगी और हम लोग बच जाएंगे। लगेगा हल्का फुल्का सा करंट पता चलेगा, हल्की सी जैसे चंचनाहट जिसे कहते हैं ना, वो पता चलेगी, पर आपको शॉक नहीं लगेगा, डेथ नहीं होगी, यस, बच जाएंगे हम लोग। क्योंकि क्या हुआ, जो करंट आई वो करंट कहां चले गई, अर्थ में चले गई, मेटेलिक बॉडी से कहां चले गई, अर्थ में चले गई, किसी व्यक्ति को नहीं लगे। तो आउटर केस, जो ऊपर आउटर मेटेलिक केस है, उसी को क्या कर दिया गया है, अर्ध कर दिया गया है, अर्थिंग कनेक्शन से कनेक्ट कर दिया गया है। इसे, इसी का फायदा है लोकल अर्थिंग, समझ गया ना। तो कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि लाइव वायर क्या हो, डायरेक्ट टच हो जाए मेटेलिक बॉडी से, ठीक है ना, और यही रीजन है ऐसा करने के लिए। तब हाई पोटेंशियल आएगा भी, पर आपकी फैमिली को या आपके घर के किसी सदस्य को नहीं लगे। आइए, थ्री पिन प्लग, बड़ा कॉमन प्लग है, आप तो बहुत यूज कर रहे होंगे। हाँ, कोई दो डिवाइस बताइए जिसमें आपके घर में प्लग लगा है। अरे सर जी हाँ, आपको बताना है मेरे सुपरस्टार्स, बताइए any two devices that has a plug. हाँ, थ्री पिन प्लग वाला कोई दो डिवाइस आपको नाम बताना है। मैं आपको बताने जा रहा हूं ये प्लग के डायग्राम से कि सबसे बीच में जो पिन आपको दिखाई दे रहा होगा, टॉप मोस्ट देखिए, सबसे बीच में वो अर्थ पिन है। क्या नाम है इसका? नाम है अर्थ पिन, क्योंकि ये अर्थ कनेक्शन से करना होता है, सबसे सेंटर में होता है, सबसे थिक पिन होता है। कैसा होता है अर्थ पिन? थिक और लॉन्गर भी होता है, मोटा भी होता है और लंबा भी होता है। चेक करके देखिएगा, घर में अगर कोई थ्री पिन प्लग रखा है तो बीच वाले पिन को देखिएगा, ऐसे दिखता है।
है ना, ऐसा थ्री पिन होता है तो बीच वाला पिन मोटा और लंबा होता है। और ये पिन क्यों लंबा रखा गया है? ताकि अर्थ का कनेक्शन, क्या अर्थिंग, याद करिए, अर्थ का कनेक्शन सबसे पहले हो, लाइव कनेक्शन पहले ना हो, पहले अर्थ कनेक्शन हो, इसीलिए ये पिन सबसे मोटा और लंबा है। उसके बाद एल से लेफ्ट है, एल से लाइव है। लेफ्ट वाला जो पिन है, एल से लेफ्ट, एल से लाइव, लाइव वायर का लेफ्ट पिन होगा और बचा न्यूट्रल वायर, न्यूट्रल वायर का राइट वाला होगा। ठीक है, तो तीन पिन मिलेंगे, लेफ्ट इज लाइव, समझ गए पिन, और राइट इज न्यूट्रल, एल से लेफ्ट, एल से लाइव। अब आता है ये पिन कहां, ये थ्री पिन प्लग किसके अंदर घुसता है, कहां फिट करते हैं? तो मैंने जवाब दिया कि ये थ्री पिन प्लग एक सॉकेट के अंदर जाके फिट हो जाता है। अरे प्लग है तो सॉकेट भी तो होना चाहिए भाई। हाँ भाई, सॉकेट आपके स्विच बोर्ड में लगा होता है, और ये प्लग कहां होता है? प्लग डिवाइसेस में लगा होता है। मैंने आपसे पूछा था give two devices, name two devices which have three pin plugs. सोच के बताइएगा, आपके घर में ऐसे बहुत सारे डिवाइस होंगे। हाँ, three pin plug, two pin वाला नहीं चाहिए। आपके मोबाइल में टू पिन प्लग लगा है, प्लीज ध्यान दीजिएगा, अपने मोबाइल को ध्यान से देखो, उसमें थ्री पिन नहीं है। आपके मोबाइल का चार्जर देख लीजिए, उसमें दो पिन है, उसमें अर्थ वाला पिन नहीं है, ध्यान दीजिएगा। मैंने थ्री पिन का एग्जाम्पल पूछा है तुमसे, चलो बताओ, दो एग्जाम्पल देने, दो डिवाइसेस जिसमें थ्री पिन प्लग लगा हुआ है। तो मैंने कहा ये जो थ्री पिन प्लग है, ये जो थ्री पिन प्लग है वो इसके अंदर फिट होता है। कहां जाता है? इसके अंदर चला जाता है, है ना। तो ये होल होते हैं, सॉकेट में क्या होता है? होल होता है। सबसे बीच वाला होल सबसे बड़ा होल होगा। जो सबसे बीच वाला होल है यही है अर्थ का होल, याद है? सबसे बीच वाला अर्थ कनेक्शन करता है। दूसरा कौन सा है? राइट साइड में है। यस, राइट साइड में मैंने पहले ही बताया था कि वहां पिन में राइट साइड में न्यूट्रल वायर है, यहां पर है live and then left is for neutral. देख लीजिए, अपोजिट काम करेगा, पिन का ऐसे जाएगा, अपोजिट करेगा। आप ऐसे देखोगे, जब जाएगा तो ऐसे जाएगा ना, इसीलिए अपोजिट काम करेगा। आइए आगे बढ़ जाते हैं। क्या सेफ्टी प्रिकॉशन होना चाहिए प्लग और सॉकेट लगाते समय? प्लग ये रहा, सॉकेट ये रहा, ठीक है, ध्यान दीजिए। प्लग सॉकेट, सॉकेट में तो छेद होता है, सॉकेट के अंदर तो होल्स होते हैं, और प्लग में क्या होता है? पिन बनी होती है, ठीक है, याद रखोगे। अब क्या ध्यान देना है, आपका हाथ ड्राई होना चाहिए यूज करते समय। मैंने पहले बताया था वेट हैंड में इलेक्ट्रिक का खतरा है। दूसरा, जो पिन्स लगी हैं वो पूरे टाइटली फिट होने चाहिए। पिन को अच्छे से फिट कर दो, अंदर फिट कर दो अच्छे से। क्यों सर टाइटली फिट क्यों करें? अरे भाई टाइटली फिट नहीं करोगे तो फिर क्या होगा, सारा जो स्पार्किंग है और पिन के कनेक्शन लूज होने की वजह से क्या हो जाएगा, आपका सर्किट खराब हो जाएगा, सॉकेट इवन जल जाएगा, स्पार्किंग हो सकती है, बर्निंग भी कॉज हो सकती है। इसीलिए जब भी लगाना, अब की बात ध्यान देना, कभी कभी आप प्लग लगाते हो, लापरवाही से लगा देते हो, तो प्लग लगाना तो अच्छे से टाइटली लगाना, ठीक है, ताकि कोई स्पार्किंग ना हो सके। आइए जानते हैं, क्योंकि हर वायर का अपना एक रंग होता है। हाँ भाई, हर वायर का अपना एक रंग होता है ताकि इलेक्ट्रीशियंस या यूज करने वाले मैकेनिक्स इसको आइडेंटिफाई कर सके, गलती से वो गलत वायर को कट या छू न लें। तो उससे बचने के लिए, ताकि लोग पहचान सकें कि कौन से स्विच की वायर है, कौन से फ्यूज की वायर है। आप तो जानते हैं स्विच और फ्यूज की वायर तो लाइव वायर है जी। पहले रेड कलर को यूज किया जाता था लाइव वायर में, आजकल ब्राउन कलर यूज। ये ओल्ड कलर है, ये न्यू कलर है, कलर आना चाहिए। पहले न्यूट्रल वायर का ब्लैक कलर हुआ करता था, न्यूट्रल वायर ब्लैक कलर में यूज होती थी, आजकल लाइट ब्लू कलर यूज हो रहा है। पहले अर्थ वायर ग्रीन में होती थी, ग्रीन होती थी, आज भी ग्रीन है या कभी-कभी येलो है। तो अर्थ वायर का रंग नहीं चेंज हुआ। दुनिया धरती हरी थी, हाँ धरती अर्थ, तो आज भी धरती हरी और भरी भी है। भरी क्यों है? क्योंकि पीली भी हो गई है। चलो अब दिखाता हूं आपको ये बड़ा सा टावर, आपने जरूर देखा होगा, बिजली घर से ये करंट ले जाते हैं और मैंने बताया 11,000 वोल्ट से ज्यादा, यस 1,32,000 वोल्ट तक ये करंट कैरी करते हैं, ये वोल्टेज कैरी करते हैं। तो ये, ये, ये टर्म, ये जो टावर्स हैं बड़े-बड़े दिख रहे हैं, ये हाई टेंशन वायर कैरी करते हैं। कौन सी वायर? High tension wire. नाम में देख लो, टेंशन इसके पास बहुत ज्यादा है और सर तरुण के साथ कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए आपको, क्योंकि मैं आपका नो टेंशन टीचर हूं। मैं आपको बात बात में ही एग्जाम्पल के साथ ही आपके सारे चैप्टर्स यूं ही फिनिश करा देता हूं। सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं, सिर्फ फिजिक्स नहीं, आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स मैं ही, यस मैं ही one handed, single handed, yes, your OneStopSolutionForICSE, Google sir, yes Google sir for ICSE, आपने ही मुझे नाम दिया और मैंने इसको सहर्ष स्वीकार किया। तो इसीलिए हूं, इसीलिए हूं, आपके प्यार और विश्वास की वजह से मैं इतना बोल्डली, इतनी एनर्जी के साथ यस ये चैप्टर्स करा पाता हूं, क्योंकि आपका प्यार मिला, आपका सपोर्ट मिला। इसीलिए मैंने किसी भी क्लासेस के लिए, किसी भी कंटेंट्स के लिए अभी तक कोई भी चार्जेस, यस इन नोट्स के लिए, लेसन वीडियोस के लिए, किसी के लिए कोई चार्जेस नहीं रखा है। चलिए, तो हाई टेंशन वायर क्या होती है? ये एक मोटी तार होती है, आम भाषा में बोले क्या, एक केबल होती है जिसके अंदर कैपेसिटी होती है हाई करंट को कैरी करने की। यस, इसकी करंट कैपेसिटी ज्यादा होती है।
इसकी करंट कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है। यस, अगर करंट की कैपेसिटी एक्सीडिंग हो जाएगी तो कई बार क्या होता है, हाई वोल्टेज की वजह से तार हीटेड हो जाती हैं और इवन कई बार क्या हो जाता है, फायर लग सकती है। एक्सेसिव करंट की वजह से फायर का एक खतरा हमेशा बरकरार रहता है। तो ऐसा ना हो कि आग लग जाए, तो इसको बचाने के लिए हाई वोल्टेज को, यस ध्यान सुनिएगा, हाई वोल्टेज को और हैवी करंट को बर्दाश्त करने के लिए एक स्पेशल टाइप ऑफ वायर बनाई गई होती है, नाम है हाई टेंशन वायर। क्या खास बात है इस हाई टेंशन वायर की, कुछ खास बात है क्या? हाँ, मैंने कहा था अगर आप शहर के बाहर रह रहे होते हैं या गुजर रहे होते हैं तो ये बड़े-बड़े आपको ये, ये डिस्ट्रीब्यूशन टावर्स दिखाई देंगे, ठीक है। तो इनमें आपको दिखाई देगा, क्या दिखेगा आपको, ये जो हाई टेंशन वायर है इनमें वेरी लो रेजिस्टेंस होता है, इसमें रेजिस्टेंस बहुत कम होता है और इनकी सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होती है। इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर एबिलिटी होती है क्या करने की, हैवी करंट को पास कर देने की। यस, ढेर सारी करंट चली भी जाएगी, ये देखिए बहुत सारी करंट क्या होती है, चली जाती है, हाई वोल्टेज चला जाता है। मैंने बताया था आपको लेसन के बिगनिंग में कि very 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 high voltage of current. Question क्या था कि high voltage of current sir क्यों आती है, तो मैंने बताया कि अगर पावर स्टेशन से आपका घर बहुत दूर है, कई बार तो 100-100 किलोमीटर से ज्यादा दूर है, अब सोचिए वहां से इलेक्ट्रॉन ट्रेवल करेगा पावर स्टेशन से, पावर स्टेशन से करंट निकली, इलेक्ट्रॉन निकले और आपके घर तक पहुंचना है। इसको कहां जाना है, आपके घर तक पहुंचना है। हाँ, ये है आपका घर, पावर स्टेशन से आपके घर तक पहुंचना है करंट को। तो यहां पर अगर वोल्टेज लो करेंगे तो इलेक्ट्रॉन यहां तक पहुंचते पहुंचते थक जाएंगे, नतीजा क्या हो जाएगा, वो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, थक जाएंगे, करंट लॉस हो जाएगा, करंट पहुंच ही नहीं पाएगी। तो इस लॉस को बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है, वेरी वेरी हाई वोल्टेज में करंट को सेंड करना पड़ता है। ओ, ओ कहां चला गया? हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी खत्म नहीं हुआ टॉपिक, चलिए आगे देखते हैं। और अब हमारे पास है, चलिए एक बार आपको यस आगे ले चलते हैं। ओ ओ चला गया, हाँ आपको ले चलते हैं क्या क्या सेफ्टी प्रिकॉशन करना चाहिए जब आप इलेक्ट्रिसिटी को यूज कर रहे हैं। दो चीजों का ज्यादा खतरा है, बिजली की चीज। घर में देखिए बिजली, यस अगर काम की वस्तु है तो खतरनाक भी वस्तु है। घर में अपने आप में मौत का सामान है बिजली, ठीक सुना आपने, घर में अपने आप में एक लाइफ एंडिंग का सामान भी है। अगर घर में आराम देती है बिजली तो लोगों की जान भी ले सकती है बिजली। तो इस बिजली से बचना है, आग का डर है और शॉक का डर है, शॉक, ठीक है। आइए फायर कब होती है? जब तार लाइव वायर ज्यादा हीट हो जाती है। और लाइव वायर हीट क्यों होती है, रीजन क्या है सर? तो मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। जैसे ये लाइव वायर जा रही है, देखिए लाइव वायर जा रही है, इसके बगल में देखिए न्यूट्रल वायर जा रही है, ये किसी डिवाइस से होते हुए, ठीक है, ये किसी डिवाइस से होते हुए, समझाना क्या चाहता हूं, किसी डिवाइस से होते हुए लौट के आ रही है। अब सोचिए ये लाइव वायर यहां मिल जाए तो क्या होगा? दोनों को कहते हैं शॉर्ट सर्किटिंग। ठीक सुना, शॉर्ट सर्किट, सर्किट क्या हो गया? छोटा हो गया, ठीक है ना। ये सर्किट ऐसे जाकर के यहीं से टर्न होके हो गया, तो सर्किट क्या हो गया? छोटा। लंबा रास्ता था, circuit is a round path through which current flow, और शॉर्ट सर्किट में छोटा रास्ता, तो करंट के इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ना जा करके अब यहीं से मूव करके चले आएंगे, तो यहां पर हैवी करंट आएगी, नतीजा ये वायर क्या हो जाएगी? हीट हो जाएगी और आग लग जाएगी। समझ गया ना? तो हैवी करंट तब होता है जब क्या हो, करंट क्या हो, करंट कैरिंग कैपेसिटी जो हो वो वायर से ज्यादा करंट चले जा रही है, ठीक है ना। सोचिए, इमेजिन करिए आपको एक एसी ऑन करना है और एसी का वायर आपने देखा होगा बहुत मोटा थिक वायर होता है। घर की नॉर्मल केबल से अगर आपको एसी को ऑन करेंगे तो वो वायर शॉर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए क्या करते हैं, यस, प्रॉपर करेंट कैपेसिटी वाली वायर रखते हैं। अच्छा, एक और ध्यान देना है, शॉक कब लग सकता है, ध्यान दीजिएगा, बिजली का खतरा कब कब है, अगर आपने प्रॉपर इंसुलेशन वाली वायर नहीं ली है। वायर के ऊपर क्या होना चाहिए, एक प्रॉपर प्लास्टिक कोटिंग होनी चाहिए। ध्यान से देखिए, ऊपर से ब्लैक प्लास्टिक कोटिंग होगी। मेटल जो जो कॉपर मेटल है वो एक्चुअली इसके अंदर है, इनसाइड है, तो प्रॉपर क्या होना चाहिए, इंसुलेशन होना चाहिए। डिवाइस को टच नहीं करना चाहिए वेट हैंड से। दूसरा, अप्लायंसेस की अर्थिंग होनी चाहिए, मैंने दिखाया था लोकल अर्थिंग होती है उससे घर में, ठीक है। और फ्यूज होना चाहिए, हो सके तो हर डिवाइस का अपना फ्यूज होना चाहिए। घर में लोकल अर्थिंग ना होने से भी खतरा है। तो ये सब आप मेंटेन करिए, आपको शॉक नहीं लगेगा। और मैंने कहा ये हो सकता है कि करंट फ्लो कर रही हो पर डेथ नहीं होगी, फेटल नहीं होगा, ठीक है। आइए, ये रहा एक कंस्ट्रक्शन जिसमें मैं दिखाना चाह रहा था कि किस तरीके से पोर्सिलीन होल्डर में, यस, ये पोर्सिलीन से चाइना क्ले का बना हुआ ये फ्यूज वायर है जो आपको दिखाई दे रहा होगा, आप क्लियर कट देख पा रहे हैं, ठीक है। इसका कंस्ट्रक्शन हम ऑलरेडी देख चुके हैं, इसका वर्किंग भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो this brings to the end of the chapter, और ये पूरा ये सब कुछ एक्सप्लेनेशन सिंपलेस्ट लैंग्वेज में आपने मुझसे फिनिश कर लिया है। ये मेरा प्रॉमिस है, ये मेरा वचन है आप लोगों को, अगर आपने मुझे सपोर्ट किया तो मैं सारे, यस, सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दूंगा आपके साथ। यस, प्रॉमिस करता हूं, आपके साथ आपसे डबल मेहनत करूंगा। यस, ट्वाइस दी मेहनत, twice the hard work that you do, ठीक है। और इसी विश्वास के साथ कि आप हैं मेरे साथ, मेरे सुपरस्टार्स मेरे साथ हैं। अरे ये आ जाओ नीचे भाई, मेरे सुपरस्टार्स मेरे साथ हैं तो मुझे डरने की क्या बात है। और इसी विश्वास के साथ कि आपको लगातार लेसन वीडियोस मिलते रहेंगे। मैंने ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स के, चाहे आप history, geography, civics, English, maths, किसी भी सब्जेक्ट्स की बात करिए, मैंने सारे सब्जेक्ट्स के लिए मेजरली चैप्टर्स खत्म कर दिए हैं। हाँ, फिजिक्स में भी बहुत ज्यादा टॉपिक बचा नहीं है, ज्योग्राफी के भी लास्ट के एक ही दो चैप्टर बचे हैं, आप चाहे तो चेक करके देख लीजिए। लेटेस्ट वीडियोस 2023 के वीडियोस मैंने सारे बनाए हैं। यस, ये आप अगर चैप्टर के नाम से चेक करेंगे तो आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। आप मेरे प्लेलिस्ट में भी आकर के चेक कर सकते हैं, ठीक है। और फ्यूज की वर्किंग क्योंकि मैंने ऑलरेडी समझा दी है आपको। यस, चलिए, thank you and love you, God bless you. क्या करना है, प्लीज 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 सेल्फ के लिए, यस सेल्फ के लिए समय निकालो। दुनिया का कोई भी टीचर, कोई भी टीचर जो आपको पढ़ा रहा है वो मुझे यकीन है, यस आपसे अच्छा नहीं होगा, यस तुमसे अच्छा नहीं होगा, तुमसे बेटर नहीं होगा। अगर तुम लग जाओ तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें रोक नहीं सकती है। और इसी विश्वास के साथ कि आप में है दम और बाकी सब में है पानी कम। तो thank you and love you and God bless you. See you in another video. Bye from now. सुनिए डायलॉग।